आकाश तुझे मेरी कसम भाई, पक्का बच्चे सुन लेंगे ना, गाली देंगे सब तुमको। नमस्कार दोस्तों, मैं Shashank Tiwari Pathshala Railway Exams sir आप सभी का स्वागत करता हूं। दोस्तों रोज की तरह मैं पांच मिनट फिर से लेट हो गया हूं, तो मुझे माफ कीजिएगा। आज आप लोगों की G.S Special की क्लास है, क्योंकि पिछले काफी दिन से हम लोग साइंस की क्लास चला रहे हैं। तो आज मैंने सोचा कि आज थोड़ा सा होली वाला, आज हमारे शहर में गंगा मेला मनाया जाता है, तो आज यहाँ पर दिखाई नहीं दे रहा है क्या, तो हमारे यहाँ पर छुट्टी होती है कानपुर में, क्योंकि पूरे भारत में एक ही शहर है जहां पर गंगा मेला मनाया जाता है ना। तो यहाँ पर दोस्तों चलिए, तो सभी लोग को आवाज साफ आ रही होगी, सभी लोग एक बार क्लास को शेयर कर देंगे। आज दोस्तों आप लोग की लंबी क्लास है, तीन घंटे तक का उम्मीद है, लेकिन कम में ही इसको खत्म करेंगे। तो आज आपकी क्लास साढ़े आठ में स्टार्ट हुई, तो G.S Special class for RRC Group D। लेकिन मैं आपको बता दूं, ये Group D के साथ साथ जो रेलवे के पेपर, जो आपके एनटीपीसी के बच्चों के पेपर बचे हैं उनके लिए भी जरूरी है। और बहुत जल्दी मैं एनालिसिस के सारे क्वेश्चन इकट्ठे करके आपके लिए लेकर आ रहा हूं, तो वो भी एक दिन बीच में चल जाएगी एनालिसिस वाली क्लास, जितने भी क्वेश्चन आए हुए हैं। और साइंस की क्लास तो आपकी चल ही रही है। तो दोस्तों सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर देंगे दबा के, ठीक है, और फिर हम लोग मन लगा के पढ़ाई करते हैं, ठीक है। चलिए मैं एक बार नाम ले लेता हूं, गंगा मेला, हाँ बिल्कुल सही। तो साक्षी मिश्रा जी, रिंतु सिंह, चंद्रपाल, जेसीपी राज, दीपा दास, रिंतु, चंद्रपाल, सुपर्णा चौधरी, कमलेश कुमार, गीतांजलि, विपुल मिश्रा, सभी लोगों को बहुत बहुत नमस्कार। सभी लोग ध्यान से पढ़ेंगे और सभी लोग क्वेश्चन के आंसर फटाफट देंगे। थोड़ा सा आज हम लोग जल्दी चलेंगे, जल्दी जल्दी क्वेश्चन को सॉल्व करेंगे। तो दोस्तों तीन घंटे का टाइम दिया है, लेकिन तीन घंटे से पहले ये क्लास आपकी खत्म हो जाएगी। और आज की क्लास में आपको क्या अपनी तैयारी पर रखनी है कि आपकी तैयारी कितनी है, ठीक है। हिस्ट्री, ज्योग्राफी, इकोनॉमिक्स, पॉलिटी, चारों सब्जेक्ट के आपके पास क्वेश्चन है, तो आपको सारे ही क्वेश्चन मैक्सिमम यहां पर मिलेंगे, ठीक है। क्वेश्चन बहुत ज्यादा हार्ड नहीं होंगे, तो परेशान होने की जरूरत नहीं है। चलिए भाई, पहला क्वेश्चन दोस्तों आपकी स्क्रीन पर लगा हुआ है और आपको आंसर, इसका आंसर बताना है, ठीक है। चलिए पहला क्वेश्चन दोस्तों स्क्रीन पर लगा है, सभी लोग इसका आंसर बताएंगे। क्वेश्चन क्या कह रहा है, ध्यान रखिए, मैं आपको एक बात बताऊं, ध्यान रखना दोस्तों, हिस्ट्री में जनरली एग्जाम में एक्ट्स के बारे में पूछा जाता है, अधिनियमों के बारे में पूछा जाता है, जो भी कि पंद्रह अधिनियम ब्रिटिश शासन ने भारत में लागू किए थे, वो सारे अधिनियमों के क्वेश्चन आते हैं। तो क्वेश्चन यहाँ क्या कह रहे हैं, भारत की शासन व्यवस्था में पहली बार प्रतिनिधि और लोकप्रिय तत्व को समाविष्ट करने का प्रयास किस माध्यम से किया गया था। देखिए यहां पर क्या कहने की बात हो रही है कि भारत की शासन व्यवस्था में पहली बार प्रतिनिधि मतलब रिप्रेजेंटेटिव्स और लोकप्रिय तत्व को समाविष्ट, मतलब कि पहली बार ऐसा कब हुआ कि भारतीयों को भी भारत की शासन व्यवस्था में ब्रिटिश शासन ने भारतीयों को शामिल करने के लिए रिप्रेजेंटेटिव्स लाने की बात कही थी। और ध्यान रखिएगा इसका आंसर क्या होगा, सभी लोग इसका आंसर एक बार में बताएंगे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसका आंसर होगा आपका इंडियन काउंसिल एक्ट 1892, अठारह सौ बानवे। अब ध्यान से सुनना मेरी बात, ठीक है।
आंसर तो आपका क्या होगा दोस्तों? आंसर होगा आपका 1892। क्वेश्चन आज थोड़े से हार्ड भी है, थोड़े से सॉफ्ट भी है। तो अठारह सौ बानवे में पहली बार ब्रिटिश शासन ने बोला था कि भारतीयों के प्रतिनिधि यानी रिप्रेजेंटेटिव्स और लोकप्रिय तत्व जिसको आप रखना चाहते हैं उनको समाविष्ट मतलब कि शामिल करने का प्रयास के माध्यम से किया गया था। 1892 में ये पहली बार। सुनना मेरी बात ध्यान से, अठारह सौ सत्तावन का दोस्तों विद्रोह हुआ था और अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद जितने भी अधिनियम भारत में आए थे दोस्तों वो अधिनियम कहलाते थे इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ अट्ठावन से इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ अट्ठावन, फिर आया इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ इकसठ, फिर आया इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे नाइनटी टू, फिर आया इंडियन काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ नौ और फिर आया इंडियन काउंसिल एक्ट उन्नीस सौ उन्नीस। ध्यान रखना मेरे दोस्त, ब्रिटिश शासन ने भारत में जो भारत परिषद अधिनियम भेजे थे वो अट्ठावन से भेजने शुरू किए थे 1858 से, ठीक है। फिर 61, 892, 1909, 1919, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा पहली बार भारत की शासन व्यवस्था में प्रतिनिधि यानी रिप्रेजेंटेटिव्स और लोकप्रिय तत्वों को शामिल करने की जो बात कही गई थी वो अठारह सौ बानवे के अधिनियम में कही गई थी, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? तो दोस्तों ध्यान रखिएगा यहाँ पर आज आपको क्वेश्चन में आंसर भी यहाँ पर मिलता रहेगा, तो आप लोग परेशान होने की जरूरत नहीं है, आप लोग को आंसर भी मैं यही दे दूंगा। उसके बाद दोस्तों अगर ध्यान रखिएगा अठारह सौ इकसठ इस अधिनियम में ध्यान रखिएगा, इसको बोलते हैं प्रतिनिधित्व का युग। जो प्रतिनिधित्व के युग की बात की जाती है कि भारतीयों को पहली बार, भारतीयों को पहली बार शामिल करने की जो बात की गई थी वो दोस्तों अठारह सौ इकसठ के अधिनियम में की गई थी, ठीक है। उसके बाद उन्नीस सौ नौ दोस्तों इसी को बोलते हैं मिंटो मॉर्ले सुधार। ध्यान रखना दोस्तों, इसी को हम लोग क्या बोलते हैं, इसी को मिंटो मॉर्ले सुधार भी कहते हैं, जिस एक्ट के तहत भारत में पहली बार इस्लामिक लोगों को आरक्षण प्रदान किया गया था। और उन्नीस सौ उन्नीस का अधिनियम जो था, तो ध्यान रखिएगा इस अधिनियम के तहत प्रांतों में, प्रांतों में द्वैत शासन, ध्यान रखिएगा प्रांतों में डुअल गवर्नमेंट या प्रांतों में द्वैत शासन की बात की गई थी किस अधिनियम में, उन्नीस सौ उन्नीस के अधिनियम में, ठीक है। तो ध्यान रखना दोस्तों, मैं आपको पहले भी बता रहा हूं कि एक्ट के बारे में एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और खास करके ये एक्ट सबसे ज्यादा पूछा जाता है आपका मिंटो मॉर्ले सुधार का, ठीक है। सभी का क्लियर? तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे भाई, ठीक है। चलिए पूजा वर्मा जी, साक्षी, सभी लोग शेयर करेंगे और सभी लोग क्लास को ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, ध्यान से सुनेंगे। किस गवर्नर के कार्यकाल के दौरान उन्नीस सौ इक्कीस में कलकत्ता में विक्टोरिया मेमल मेमोरियल हॉल का निर्माण किया गया था? ध्यान रखिएगा दोस्तों, क्या बात हो रही है कि कलकत्ता में जो विक्टोरिया मेमोरियल बना था नाइनटीन ट्वेंटी वन में, तो देखो अगर आपको नहीं भी आता है ना, अगर आपको नहीं आता है कि विक्टोरिया मेमोरियल कब बना या किसने बनवाया, तो ध्यान रखिएगा इसको ध्यान रखो नाइनटीन ट्वेंटी वन, ध्यान रखना मेरी बात, उन्नीस सौ इक्कीस से लेकर उन्नीस सौ सत्ताईस तक भारत का एक वॉइसरॉय रहा था दोस्तों, उसका नाम था लॉर्ड रीडिंग। क्या नाम था? लॉर्ड रीडिंग था। अब यहां पर आंसर आपका क्या हो जाएगा दोस्तों, लॉर्ड रीडिंग हो जाएगा, ठीक है।
अब यहां पर अगर हम बात करें मिंटो की बात करें, कर्जन की बात करें, इल्गिन की बात करें, ध्यान रखिएगा इल्गिन को तो छोड़ दीजिए, इल्गिन तो अभी यहां पर बहुत दूर की बात है। कर्जन 1898 में भारत में आया था, 1905 तक ये इंडिया में रहा था। मिंटो 1905 में इंडिया में आया था, 1910 में ये इंडिया से गया था। रीडिंग 1921 में इंडिया में आया था और 1927 में इंडिया से गया था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, रीडिंग के शासन में विक्टोरिया मेमोरियल की स्थापना की गई थी, कहां पर? कैलकाटा में, ठीक है। ध्यान रखिए कुछ क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं मेरे दोस्त, जैसे विक्टोरिया मेमोरियल की बात पूछता है, जैसे आपका लुटियंस का क्वेश्चन बहुत आता है एग्जाम में कि आपका जो दिल्ली की जो व्यवस्था थी, दिल्ली का राष्ट्रपति भवन और ये सब जो है, इन सबको किसने तैयार किया था? ध्यान रखिए वो लुटियंस ने तैयार किया था, वो चीजें भी आगे आएंगी, ठीक है। अगर सर हम यहाँ पे बात करें पॉपुलर चीजों की, तो ध्यान रखिएगा लॉर्ड कर्जन किसके लिए फेमस है सर? लॉर्ड कर्जन ने बंगाल का पार्टीशन किया था और ये बंगाल के पार्टीशन के लिए बहुत ज्यादा प्रसिद्ध हुआ था 1905, ठीक है। आगे क्वेश्चन आएंगे। मिंटो, ध्यान रखना दोस्तों, मिंटो के शासन में 1906 में, मिंटो के शासन में 1906 में एक पार्टी का गठन हुआ था जिसका नाम था मुस्लिम लीग। क्या नाम था दोस्तों? मुस्लिम लीग। ये मुस्लिम लीग पार्टी किसके शासन में आई थी? मिंटो के शासन में आई थी। एग्जाम में और क्वेश्चन पूछा जा सकता है कि मिंटो के ही शासन में 1907 में दोस्तों सूरत विभाजन भी हुआ था, जब दोस्तों गरम नरम दल क्या हो गए थे, अलग हो गए थे, ठीक है। तो आज दोस्तों बातें बिल्कुल कम करेंगे आप लोग और सभी लोग ध्यान से पढ़ेंगे, बहुत दिन बाद आपकी जीएससी क्लास में ये चलाई है तो क्वेश्चन काफी है, लगभग सौ डेढ़ सौ क्वेश्चन है, तो आपको ध्यान से पढ़ने पड़ेंगे, ठीक है। तो सूरत विभाजन दोस्तों किसके शासन में हुआ था? उन्नीस सौ सात में मिंटो के शासन में हुआ था। इस रीडिंग के शासन में दोस्तों चौरी चौरा कांड हुआ था। चौरी चौरा कांड के बारे में आप लोगों ने सुना होगा। आज मैं केवल यहां पर आपको टॉपिक टॉपिक बताऊंगा क्योंकि क्वेश्चन ज्यादा है, तो मैं मानता हूं कि आप लोगों को क्वेश्चन के आंसर आते होंगे, ठीक है। तो चौरी चौरा कांड दोस्तों 1922 में जब हुआ तो भारत का वाइसरॉय कौन था? लॉर्ड रीडिंग था, ठीक है। ध्यान रखना इसी रीडिंग के शासन में 1924 में H R A, H R A नाम का क्रांतिकारी संगठन भी बना था, ठीक है। इसी के शासन में दोस्तों एच आर ए नाम का क्रांतिकारी संगठन बना था जिसका नाम था दोस्तों हिंदुस्तान रिपब्लिकन एसोसिएशन, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखेंगे। तो सभी लोग दोस्तों क्लास को एक बार शेयर भी कर देंगे भाई, ठीक है। बंग बंग नाम से भी जाना जाता है, बिल्कुल सही है। साक्षी मित्रा मिश्रा जी बिल्कुल सही है, ठीक है। जय महाकाल जी, जिन्ना पाखंडी, अच्छा जिन्ना पाखंडी, जिन्ना पाखंडी बेटा अभी नहीं था, जय महाकाल अभी नहीं था, ठीक है। चलिए जिन्ना बाद में आया था। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन आता है, देखो ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं दोस्तों। क्वेश्चन क्या कह रहा है? क्वेश्चन ये बोल रहा है कि नई दिल्ली शहर के रूपांकन में कौन शामिल था। एक बात मेरी ध्यान रखना, कभी भी एग्जाम में अगर ये आएगा कि प्रेसिडेंट हाउस, प्रेसिडेंट हाउस यानी राष्ट्रपति जो भवन है, राष्ट्रपति भवन से लेकर दोस्तों पूरा का पूरा आपका राजपथ, राजपथ जो इलाका है, पूरे राष्ट्रपति भवन के सामने का जितना भी राजपथ का इलाका है, ये सब के निर्माण में दोस्तों ये बंदा बहुत फेमस था जिसका नाम था एडवर्ड लुटियंस। क्या नाम था इसका? एडवर्ड लुटियंस। हमेशा ध्यान रखिए, आपके एनटीपीसी में भी दोस्तों ये क्वेश्चन आया था, एनटीपीसी में भी आपका ये क्वेश्चन आया था, और ये क्वेश्चन दोस्तों Group D में, और ये मैं आपको बता दूं दोस्तों रटे हुए क्वेश्चन होते हैं कुछ जो एग्जाम में आते ही आते हैं, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, एडवर्ड लुटियंस जो थे, एडवर्ड लुटियंस ने क्या किया है, दिल्ली का पूरा रूपांकन किया था, ठीक है। उसके बाद एग्जाम में और क्वेश्चन भी आते हैं। प्रेसिडेंट हाउस, इसको कौन सी हिल के नाम से जाना जाता है? तो इसको क्या बोलते हैं दोस्तों, इसको रायसीना हिल्स भी कहते हैं। क्या बोलते हैं इसको? इसको दोस्तों रायसीना हिल्स भी कहते हैं, ठीक है। तो रायसीना हिल्स, ये क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं, ठीक है। तो रायसीना हिल्स और इसी को क्या, राष्ट्रपति भवन। ध्यान रखिएगा, अंग्रेजों के शासन में दोस्तों यही होता था क्या, इसी को वॉइसरॉय हाउस कहते थे। क्या बोलते थे? इसी को वॉइसरॉय हाउस कहते थे, ठीक है। क्लियर हो गया सभी का? तो दोस्तों यहाँ पर आंसर क्या है, एडवर्ड लुटियंस, यानी कि आंसर हो गया आपका ए, और इसके साथ एडवर्ड बेकर भी था। इन दोनों ने मिलकर दिल्ली का क्या किया है, रूपांकन किया है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से देखेंगे भाई सभी लोग, ठीक है। और आप लोगों को इसकी आंसर शीट इसी में मिल जाएगी। किसने अठारह सौ अट्ठानवे में बनारस में सेंट्रल हिंदू कॉलेज, मेरी बात को ध्यान से सुनना दोस्तों, ये जो सेंट्रल हिंदू कॉलेज है ना, इसी को आप बीएचयू कहते हो। क्या बोलते हो इसको? इसी को दोस्तों बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी कहते हैं। इसका प्रारंभिक नाम क्या था? सेंट्रल हिंदू कॉलेज था, स्थापित किया और जो बाद में बनारस हिंदू विश्वविद्यालय का केंद्र बन गया। क्लियर है? तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, ये जो सेंट्रल हिंदू कॉलेज था ना, 1898 में सेंट्रल हिंदू कॉलेज की स्थापना दोस्तों करी थी एनी बेसेंट ने। किसने की थी दोस्तों? एनी बेसेंट ने की थी। बाद में इसी यही केंद्र बना किसका? बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी का। और 1916 में, 1916 में जब बीएचयू में बैठक हुई थी, जब बीएचयू के केंद्र में बैठक की गई, तो मदन मोहन मालवीय इसके संस्थापक के रूप में जाने गए, ठीक है। तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, एग्जाम में क्वेश्चन कैसे भी आ सकता है और आपको इस क्वेश्चन के बारे में जानना पड़ेगा। अगर मान लो यहाँ पर मदन मोहन मालवीय लिखा होता तो आप आंसर लिखा तो है मदन मोहन मालवीय, आप आंसर मार देते हैं ना, जबकि दोस्तों मदन मोहन मालवीय आपका आंसर नहीं होगा। ध्यान रखिएगा दोस्तों, इसका नाम सेंट्रल हिंदू कॉलेज जब पढ़ा था तो इसको स्थापना किसने की थी दोस्तों? एनी बेसेंट ने की थी। और एनी बेसेंट की स्थापना करने के बाद 1916 में इसका नाम दोस्तों बीएचयू रखा गया। ये नाम रखा था मदन मोहन मालवीय। तो कभी भी एग्जाम में अगर सेंट्रल हिंदू कॉलेज आएगा तो आप क्या मारोगे? एनी बेसेंट करोगे। एग्जाम में अगर मदन मोहन मालवीय के बारे में पूछेगा तो वो बीएचयू के बारे में पूछेगा। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है कि नहीं? उसके बाद मदन मोहन मालवीय के बारे में आपने जान लिया। देखिए आपके लिए आंसर भी यहां पर लिखे हुए हैं तो परेशान होने की जरूरत नहीं है, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ये जो लॉर्ड डफरिन था, आंसर तो आपका क्या है? एनी बेसेंट। ये जो लॉर्ड डफरिन था, ध्यान रखिएगा ये लॉर्ड डफरिन क्यों फेमस हुआ, क्योंकि इसी के शासन में अठारह 1885 में इसी के शासन में इंडियन नेशनल कांग्रेस का गठन हुआ था, आईएनसी का गठन हुआ था। क्लियर हो गया सभी का? तो दोस्तों आईएनसी का गठन किसके शासन में हुआ? लॉर्ड डफरिन के शासन में। आईएनसी के जो संस्थापक थे हम सभी को पता है, आईएनसी के संस्थापक दोस्तों कौन है, आप लोगों को कमेंट बॉक्स में बताना है कि आईएनसी के संस्थापक का नाम बताइए और आईएनसी के पहले अध्यक्ष का नाम बताइए, ठीक है। मदन मोहन मालवीय यहां पर नहीं होगा। विहान बहुत बहुत नमस्कार, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन दोस्तों क्या कह रहा है? हाँ, ईश्वर चंद्र विद्यासागर, लिख के रख लेना मेरे दोस्त, एग्जाम में ये बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। ईश्वर चंद्र विद्यासागर की सलाह पर ही, इसकी सलाह, इनकी सलाह पर, ईश्वर चंद्र विद्यासागर की सलाह पर विडो रीमैरिज एक्ट, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम, विधवा पुनर्विवाह अधिनियम या विडो रीमैरिज एक्ट लागू किया गया था इंडिया में। और आपको मैं बता दूं दोस्तों, ये जो विडो रीमैरिज एक्ट है, इस विडो रीमैरिज एक्ट को या विधवा पुनर्विवाह अधिनियम को कभी आपने नाम सुना होगा डलहौजी, लॉर्ड डलहौजी के शासन में स्थापित किया गया था, ठीक है। तो लॉर्ड डलहौजी के शासन में ईश्वर चंद्र विद्यासागर की सलाह पर विधवा पुनर्विवाह अधिनियम लागू किए गए थे, उसके लिए बहुत पॉपुलर हुए, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आए भाई हम लोग, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, पांचवा क्वेश्चन। पांचवा क्वेश्चन सर क्या कह रहा है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था? देखो एक बात ध्यान रखना मेरी बात कि दोस्तों क्वेश्चन के पूछने पर डिपेंड करता है कि क्वेश्चन पूछा कैसे क्या है। जैसे कि यहां पर दोस्तों क्या आ रहा है, भारत के राष्ट्रीय ध्वज का डिजाइन किसने तैयार किया था। अगर राष्ट्रीय ध्वज के डिजाइन की बात करेंगे तो वो कोई और ही है, लेकिन यहां पर ध्यान रखिएगा अगर राष्ट्रीय ध्वज की बात की जाएगी तो ध्यान रखना दोस्तों पिंगली वेंकैया नाम आता है क्या, पिंगली वेंकैया, जो आजाद भारत है, आजाद वेंकैया, जो आजाद भारत है ना, आजाद भारत का जो राष्ट्रीय ध्वज है, जो हमारा राष्ट्रीय ध्वज अभी है, उसको तैयार किसने किया था? पिंगली वेंकैया ने किया था। क्लियर है। उसके बाद दोस्तों ध्यान रखना 22 जुलाई 1947 को, 22 जुलाई 1947 को हमारा राष्ट्र ध्वज डिक्लेयर हो गया था, ठीक है। लेकिन यहां पर सर ऑप्शन में पिंगली वेंकैया नहीं लिखा है, तो ध्यान रखिएगा इसके हिसाब से देखेंगे दोस्तों तो यहां पर आप आंसर क्या मारोगे, मैडम भिकाजी कामा का आंसर मारोगे। क्यों मारेंगे सर? मैडम भिकाजी कामा का आंसर इसलिए मारेंगे क्योंकि 1907 में, 1907 में बर्लिन में, कहां पर दोस्तों, जर्मनी में, बर्लिन के स्टटगार्ट, ध्यान रखिएगा बर्लिन के स्टटगार्ट नामक स्थान पर इन्होंने क्या किया था दोस्तों, स्टटगार्ट में इन्होंने भारत का झंडा लहराया था, ठीक है। तो वो भारत का झंडा जो उस समय लहराया गया था, वो झंडे को किसने तैयार किया था? वो दोस्तों तैयार किया था मैडम भिकाजी कामा ने, ठीक है? सभी का क्लियर है कि नहीं? तो दोस्तों ध्यान रखना, ऑप्शन के हिसाब से आंसर क्या आ रहा है, मैडम भिकाजी कामा आ रहा है, जिन्होंने 1907 में बर्लिन के स्टटगार्ट में क्या किया था, भारत का झंडा लहराया था। तो ध्यान रखिए दोस्तों, आंसर मैडम भिकाजी कामा आ जाएगा। लेकिन अगर कभी एग्जाम में ठीक से पूछेगा तो एग्जाम में क्या पूछेगा दोस्तों, पिंगली वेंकैया के बारे में पूछेगा, जिन्होंने 22 जुलाई उन्नीस सौ सैंतालीस को राष्ट्रध्वज को डिक्लेयर करवाया था और इन्होंने डिजाइन किया था किसको, राष्ट्रध्वज को। क्लियर है? एनी बेसेंट के बारे में बहुत सारी चीजें हम लोग जान सकते हैं, जैसे एनी बेसेंट, ध्यान रखिएगा दोस्तों, Annie Besant home rule society से संबंधित थी, होम रूल सोसाइटी से संबंधित रही है, ठीक है। अमेरिका में बनी ये होम रूल सोसाइटी इंडिया में आई थी। उसके बाद ये वही एनी बेसेंट है दोस्तों जिन्होंने, जिन्होंने होम रूल आंदोलन चलाया था। क्या चलाया था दोस्तों? जिन्होंने होम रूल आंदोलन चलाया था, जो कि बीजी तिलक द्वारा शुरू किया गया था, लेकिन इन्होंने भी चलाया था, ठीक है। अच्छा हाँ, एक चीज और ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये जो मैं यहां बता दे रहा हूं, होम रूल सोसाइटी तो इंडिया में ही बनी थी। Theosophical society, sorry sorry theosophical जो सोसाइटी थी, थियोसॉफिकल सोसाइटी अमेरिका में बनाई गई थी, लेकिन इसको इंडिया में नेतृत्व आपकी एनी बेसेंट ने दिया था। क्लियर हो गया? सभी का क्लियर है? सरोजनी नायडू की बात करेंगे दोस्तों, तो सरोजनी नायडू 1925 का जो कानपुर अधिवेशन था, 1925 के कानपुर सेशन के अध्यक्ष बनी थी। तो सरोजनी नायडू भारत की पहली भारतीय महिला कांग्रेस अध्यक्ष है। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए, मैडम भिकाजी कामा ने दोस्तों ध्यान रखना, अभी मैंने लिखा है आपको 1907 में बर्लिन के स्टटगार्ट में इन्होंने भारत का झंडा लहराया था, तो इसीलिए इनका यहाँ पर नाम आता है, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन सर क्या बोला है देखिए, हु वाज, अच्छा वेयर वाज क्या है, 27 दिसंबर 1911 को पहली बार जनगण मन कहां पर गाई गई थी? तो ध्यान रखिएगा आंसर यहां पर क्या होगा दोस्तों, आंसर होगा आपका क्या, कोलकाता। ध्यान रखिएगा दोस्तों, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है। 1911 में, ध्यान से मेरी बात को सुनना, ठीक है, 1911 में बंग भंग रद्द हो गया, ठीक है। 1911 में बंग भंग दोस्तों क्या हो गया, रद्द हो गया, बंगाल विभाजन रद्द हो गया था। उस दौरान दिसंबर 1911 में, दिसंबर 1911 में कांग्रेस का कलकत्ता सेशन हुआ था। क्लियर है? इस कलकत्ता सेशन में दोस्तों ध्यान रखिएगा, बी एन धार, बिशन नारायण धार इसके क्या बने थे, अध्यक्ष बने थे। और ध्यान रखना मेरे दोस्त, इनकी अध्यक्षता में सरला देवी, ध्यान रखना मेरे दोस्त, सरला देवी भतीजी है रविन्द्रनाथ टैगोर की। सरला देवी ने सर्वप्रथम, सरला देवी ने सर्वप्रथम एक गाना गाया था, कौन सा दोस्तों, जनगण मन गाया था। क्लियर हो गया? तो ध्यान रखिएगा, जनगण मन से रिलेटेड क्वेश्चन, वंदे मातरम से रिलेटेड क्वेश्चन, फिर सरफरोशी की तमन्ना है अब हमारे दिल में है, इससे क्वेश्चन, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा, इससे रिलेटेड क्वेश्चन एग्जाम में बहुत आते हैं, तो सभी लोग को इसको ध्यान से सुनना है, ठीक है।
तो 1911 एंड ऑल्सो वंदे मातरम भी कलकत्ता में 1986 में चटर्जी, हाँ बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, सरला देवी सगी भतीजी हैं। सभी लोग क्लास को एक बार शेयर कर देंगे भैया ना, क्लास को एक बार शेयर करिए, मजा आएगा तभी। उसके बाद बहुत सारे अच्छे अच्छे क्वेश्चन है जो आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो सरला देवी ने दोस्तों सबसे पहले गाना गाया था, कौन सा? जनगण मन गाया था। और ये भतीजी है किसकी? रविन्द्रनाथ टैगोर की। इस गाने को लिखा था 1911 में ही। जनगण मन किसने लिखा? रविन्द्रनाथ टैगोर ने लिखा था। और उनकी भतीजी सरला देवी ने बिशन नारायण धार की अध्यक्षता में कलकत्ता सेशन में 1911 में इसको क्या किया था? गाया। ठीक है, क्लियर है सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर, नेक्स्ट क्वेश्चन को देखते हैं। सातवां क्वेश्चन, ध्यान से सभी लोग देखेंगे, ठीक है। सातवां क्वेश्चन दोस्तों बहुत सिंपल सा है और इस प्रकार के एग्जाम में क्वेश्चन बहुत आते हैं, ठीक है। भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? आप ध्यान सुनिएगा, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, लेकिन इसके जो इलस्ट्रेशन, जो इसके जो इसकी थ्योरी है वो मैं आपको यहां पर बताऊंगा बहुत सारे, ठीक है। तो सभी लोग ध्यान से क्वेश्चन को देखेंगे। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, जेडी कोरी बिल्कुल सही बता रहे हो आप, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? भारत में पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? दोस्तों ध्यान रखिएगा, पहला समाचार पत्र किसने शुरू किया था? जेम्स हिक्की ने शुरू किया था, ठीक है। तो पहला समाचार जो पत्र था बंगाल गैजेट, कौन सा था दोस्तों? बंगाल गैजेट। ये किसने शुरू किया था? ये शुरू किया था किसने दोस्तों? ये जेम्स हिक्की ने शुरू किया था। ये तो आपका आंसर हो गया, क्लियर है दोस्तों। रविंद्रनाथ टैगोर जी की बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा, रविंद्रनाथ टैगोर जी ने यहां पर ध्यान सुनना है, एक सैयद अहमद खान है। सैयद अहमद खान ने क्या किया था? इन्होंने दोस्तों एएमयू की स्थापना की थी, ठीक है। अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक हैं, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी के संस्थापक हैं, ठीक है। इस एएमयू जिसको अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी कहते हो दोस्तों, ध्यान रखना, ये आपका, ये आपका जो अलीगढ़ मूवमेंट, अलीगढ़ जो आंदोलन था वो अलीगढ़ आंदोलन से सामने आया था, ठीक है। और अलीगढ़ आंदोलन किसने चलाया था दोस्तों? सैयद अहमद खान ने चलाया था। ध्यान रखिएगा, ये वही सैयद अहमद खान है जो मुस्लिमों को, मुस्लिमों को इस्लामिक शिक्षा के विरोध में लाते थे और ये कहते थे कि अंग्रेजी शिक्षा पढ़ो और अंग्रेजों के साथ रहो, ठीक है। और अलीगढ़ आंदोलन जो था वो इन्हीं ने चलाया था। 1875 में इन्होंने एंग्लो मोहम्मडन ओरिएंटल कॉलेज की स्थापना की थी, बाद में यही बना एएमयू, ठीक है। दोस्तों दादा भाई नौरोजी की बात करें, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है इनके लिए एग्जाम में। दादा भाई नौरोजी को देखो, दादा भाई नौरोजी ने क्या किया था? Poverty and un British rule in India, जिसके लिए सबसे ज्यादा ये जाने जाते हैं, poverty and un British rule, poverty and un British rule in India, इस किताब की रचना किसने की थी दोस्तों? इस पुस्तक की रचना किसने की थी? दादा भाई नेहरू जी ने की थी, ठीक है। और दोस्तों ध्यान रखिएगा, इन्होंने संपत्ति का पलायन, poverty and un-British rule in India पुस्तक में इन्होंने ड्रेन ऑफ वेल्थ थ्योरी, या इसी को बोलते हैं संपत्ति का पलायन, जो संपत्ति वेल्थ थ्योरी, ठीक है, संपत्ति का पलायन की जो पूरी थ्योरी है वो किसने दी थी? वो इन्होंने दी थी, किसने? दादा भाई नेहरू जी ने। क्लियर हो गया? ये क्वेश्चन दोस्तों एग्जाम में बहुत आता है, सभी लोग इसको ध्यान सुनेंगे और सभी लोग इसको ध्यान से पढ़ेंगे, ठीक है। आठवें का, आठवें का पहले पढ़ रहे हो, ठीक है। चलिए, un-British poverty and un-British rule in India, बिल्कुल सही है, ठीक है। सभी लोग ध्यान से पढ़ेंगे और मतलब क्लास को शेयर करो भाई, है ना, क्लास को शेयर करो, आज चाहिए 300 से ऊपर लोग, ठीक है, सभी का क्लियर है। रविन्द्रनाथ टैगोर के बारे में आप पहले भी पढ़ चुके हो, अभी बाद में आपको और बताएंगे इनके बारे में। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है? द व्हील ऑफ हिस्ट्री, ध्यान रखिएगा दोस्तों, द व्हील ऑफ हिस्ट्री की अगर बात करें तो मेरी बात ध्यान सुनना, द व्हील ऑफ हिस्ट्री नामक पुस्तक के लेखक कौन थे? सर ध्यान रखिएगा, ये नाम किसका है? राम मनोहर लोहिया जी ने क्या लिखी थी? द व्हील ऑफ हिस्ट्री की पुस्तक की रचना की थी, ठीक है। ये क्वेश्चन एग्जाम में कई बार आए हुए हैं तो आपको मैं ये बता रहा हूं, ध्यान रखिएगा दोस्तों। ध्यान रखना, राम मनोहर लोहिया ये सबसे ज्यादा फेमस किसमें हुए? ये सबसे ज्यादा फेमस हुए थे भारत छोड़ो आंदोलन में। भारत छोड़ो आंदोलन में सबसे ज्यादा फेमस हुए थे राम मनोहर लोहिया। और ये भारत छोड़ो आंदोलन दोस्तों कब चला था? 1942 में चला था, 1942 में, ठीक है। दोस्तों ध्यान रखना, ये भारत छोड़ो आंदोलन में के दौरान राम मनोहर लोहिया ने क्या किया था? इन्होंने बंबई में अंडरग्राउंड रेडियो चलाया था, भूमिगत रेडियो प्रणाली शुरू की थी। भूमिगत रेडियो प्रणाली शुरू की थी किसने? राम मनोहर लोहिया ने। इनके साथ एक लेडी और थी, अरुणा आसफ अली, ठीक है, ध्यान रखिएगा। राम मनोहर लोहिया ने भूमिगत रेडियो प्रणाली शुरू की थी भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान बंबई में, और इसी के दौरान ये बहुत ज्यादा फेमस हुए थे, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ठीक है। तो सभी लोग क्लास को जरा शेयर भी करेंगे भाई, है ना। उसके बाद नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए, सैडलर आयोग, मेरी बात को ध्यान से जरा सुन लेना, ठीक है, सुन लेना। देखो ये सैडलर आयोग है, सैडलकर नहीं है, ठीक है। सैडलर आयोग का संबंध किससे था? मेरी बात को ध्यान सुनना, ठीक है। एक है दोस्तों ध्यान रखना, एक है वुड्स डिस्पैच, ठीक है, एक है वुड्स डिस्पैच, ठीक। अब ध्यान रखिएगा, सैडलर आयोग जो बना था ये सैडलर नाम के ब्रिटिश अधिकारी के नाम पर बना था दोस्तों, ध्यान रखिएगा। ये किससे संबंधित था? ये शिक्षा से संबंधित था, ठीक है। कभी भी एग्जाम में क्वेश्चन आएगा तो इनसे ज्यादा नहीं आएंगे। देखो सबसे पहला दोस्तों आया था, इसको बोलते हैं वुड्स डिस्पैच, वुड्स डिस्पैच।
वुड्स डिस्पैच, ध्यान रखना मेरे दोस्त, वुड्स डिस्पैच भारत में लाया गया पहला शैक्षिक आयोग है। भारत में लाया गया पहला जो एजुकेशनल बिल था वो कौन सा था दोस्तों? आपका वुड्स डिस्पैच था, जो कि लॉर्ड डलहौजी के शासन में इंडिया में, ठीक है। चार्ल्स वुड नाम का अंग्रेज अधिकारी था जिसके नाम पर ये वुड्स डिस्पैच आया था। उसके बाद दोस्तों ध्यान रखना, एक भारत में और कमीशन आ चुका है जिसको बोलते हैं हंटर कमीशन, ठीक है, एक हंटर कमीशन था, क्लियर है। उसके बाद दोस्तों एक था सैडलर आयोग, सैडलर आयोग, एक था दोस्तों जिसको बोलते हैं हरतोग कमेटी, हरतोग कमेटी, ठीक है, हरतोग कमेटी। कभी भी एग्जाम में आएगा ना दोस्तों ध्यान रखना, इन सारे को सारे को आंख बंद करके मारो, Woods dispatch, Hunter commission, Sadler आयोग, हरतोग कमेटी, ये चारों जो आयोग थे दोस्तों किससे ही संबंधित थे? शिक्षा से ही संबंधित थे। क्लियर हो गया? ध्यान रखिएगा ये जो आपका सैडलर आयोग आया था इंडिया में 1917 में इंडिया में आया था, 1917 में आया था, ठीक है। तो दोस्तों आंसर आपका क्या होगा? देखिए 1970 दिया है, यहाँ पर मैं लिख दे रहा हूँ डी। क्लियर हो गया? सभी का क्लियर है कि नहीं? तो सभी लोग दोस्तों क्लास को एक बार मर्जी से शेयर भी करो, ठीक है। हंटर कमीशन गलत हो गया विहान, ध्यान रखना, हंटर कमीशन बेटा ध्यान रखना, ठीक है। मैं आपको बता दूं, हाँ बस यही गलत हो गया, ध्यान से सुनिएगा मेरी बात, मेरी बात को ध्यान सुनिएगा। हंटर कमीशन कभी एग्जाम में क्वेश्चन आता है कौन सा कमीशन? हंटर कमीशन। और एग्जाम में अगर जलियांवाला बाग कांड नहीं दिया है, अगर जलियांवाला बाग कांड नहीं दिया है तो वहां पर ऑप्शन शिक्षा जरूर होगा, ठीक है। प्राइमरी शिक्षा से रिलेटेड, प्राथमिक शिक्षा से रिलेटेड कमीशन था ये, अठारह में इंडिया में आया था, ठीक है। और वो जो हंटर कमीशन था जलियांवाला बाग कांड वाला, वो दोस्तों 1919 में आया था, ठीक है। तो वो दूसरा है, ये दूसरा है। सभी लोग ध्यान सुनेंगे, हंटर कमीशन एग्जाम में अगर कभी आता है और जलियांवाला बाग कांड लिखकर नहीं आता है तो दोस्तों ध्यान रखना वो किसका है, वो शिक्षा का होगा। क्लियर हो गया सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, ब्रिटिश सेना में आ, ब्रिटिश ने, ब्रिटिश शासन ने की बात कर रहा है। ब्रिटिश शासन ने, देखो मैं आपको पहले भी बोलता हूं कि एक्ट एग्जाम में बहुत आते हैं और देखो पूछा जाएगा। ब्रिटिश शासन ने भारत में प्रांतीय स्वायत्तता कब से लागू कर दी थी? दोस्तों ध्यान रखना, प्रांतीय स्वायत्तता इसका मतलब इंग्लिश में क्या होता है, प्रोविंशियल ऑटोनॉमी। और ध्यान रखना दोस्तों आंसर यहां पर क्या होगा, आंसर होगा आपका डी, भारत सरकार अधिनियम 1935। ध्यान रखिए दोस्तों गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ये आपका आंसर है डी। क्लियर हो गया? ध्यान सुनना। अब कंफ्यूजन क्या होगी मैं आपको बताता हूं। अगर दोस्तों 1919 का एक्ट पूछेगा, क्लियर है, तो इसमें आप लिखोगे प्रांतों में द्वैध शासन, जैसा मैंने पहले क्वेश्चन में बताया था। दोस्तों प्रांतों में द्वैध शासन की बात की जाएगी, प्रांतों में द्वैध शासन यानी कि डुअल गवर्नमेंट की बात की जाएगी, तो दोस्तों वहां पर आंसर क्या होगा, 1919 का एक्ट होगा।
अगर दोस्तों 1935 एक्ट की बात की जाएगी तो प्रांतों में स्वशासन, प्रांतों में स्वशासन की बात आएगी तो दोस्तों ध्यान रखना, प्रांतों में स्वशासन की बात आती है तो वो 1935 का अधिनियम होगा। क्लियर हो गया? ये वही अधिनियम है दोस्तों जिस अधिनियम के तहत हमारे संविधान का जो मेनली ड्राफ्ट बनाया गया था वो इसी अधिनियम के तहत बनाया गया था। हमारे इस एक्ट के, इस अधिनियम के 70% बिंदु हमारे संविधान में ऐसे ही शामिल किए गए थे। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं है? उसके बाद यहां पर क्वेश्चन दोस्तों बहुत सारे बनते हैं। देखो पहला आपका आता है मिंटो मॉर्ले सुधार। अभी आपको बताया इस मिंटो मॉर्ले सुधार में दोस्तों पहली बार मुस्लिमों को क्या मिला था? आरक्षण मिला था। क्लियर हो गया, सभी का क्लियर है। उसके बाद इंडियन काउंसिल एक्ट अठारह सौ बानवे मैंने अभी आपको पहले क्वेश्चन बताया था। मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार, दोस्तों ध्यान रखना 1919 का जो अधिनियम था उसको मॉन्टेग्यू चेम्सफोर्ड सुधार भी कहते हैं। ठीक है, जिसे प्रांतों में द्वैत शासन था और उसमें प्रांतों में स्वशासन था। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन सर हमारा क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे सभी लोग। ठीक है, उसके बाद मैं इसकी थ्योरी भी आपको बता दूंगा। देखो खिलाफत आंदोलन का आरंभ कब किया गया था या आरंभ किया गया था, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा खिलाफत आंदोलन जो था वो अली ब्रदर्स के नाम से आता है दोस्तों, जिनको बोलते हैं शौकत अली और मोहम्मद अली, दो सगे भाई थे शौकत अली और मोहम्मद अली, दो भाइयों ने भारत में दोस्तों इस आंदोलन को शुरू किया था, जिस आंदोलन का नाम क्या था? खिलाफत आंदोलन था। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, फखरुद्दीन अली अहमद का नाम बताएंगे तो ये भारत के क्या रहे हैं? ये भारत के दूसरे इस्लामिक प्रेसिडेंट थे या भारत के दूसरे ऐसे प्रेसिडेंट जो अपने पद पर रहकर मर गए थे। ठीक है, मोहम्मद अली जिन्ना की बात करेंगे तो सभी लोग इनको जानते हैं बहुत अच्छे तरीके से। ठीक है, अबुल कलाम आजाद, ध्यान रखिएगा दोस्तों, अबुल कलाम आजाद के नाम से ध्यान रखना, अबुल कलाम आजाद 1923 सबसे स्पेशल क्वेश्चन आता है। 1923 में जो दिल्ली अधिवेशन था, 1923 में जो कांग्रेस का दिल्ली अधिवेशन था, जो स्पेशल सेशन था, उसके दोस्तों ये अध्यक्ष बने थे और ये सबसे युवा अध्यक्ष रहे थे, कांग्रेस के सबसे युवा अध्यक्ष के रूप में जाने जाते थे। और शौकत अली और मोहम्मद अली इन दोनों ने मिलकर भारत में कौन सा आंदोलन चलाया था? खिलाफत। ध्यान रखना दोस्तों, ये क्वेश्चन एग्जाम में पूछा जाता है कि खिलाफत आंदोलन को मिलाकर ही आगे कौन सा आंदोलन चलाया गया था? दोस्तों असहयोग आंदोलन चलाया गया था। क्या चलाया गया था? असहयोग। गांधी जी ने खिलाफत के नेताओं को ही मिलाकर कौन सा आंदोलन चलाया था? असहयोग, जो बाद में चौरी चौरा के बाद खत्म हो गया था। ठीक है, क्लियर है सभी का? सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे सर आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिविल सेवा का सूत्रपात। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखना, ये क्वेश्चन घुमाता है इधर उधर। ठीक है, तो सभी लोग दोस्तों क्लास को क्या करेंगे, शेयर भी करेंगे। ठीक है।
ठीक है, क्लास को एक बार शेयर करो भाई, ठीक है। हाँ, फर्स्ट एजुकेशन मिनिस्टर आजाद थे, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर भी करो, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में सिविल सेवाओं का सूत्रपात किसने किया? ध्यान रखना दोस्तों, अगर सिविल सेवा की बात आए, अगर भारत में सिविल सेवा की बात आ रही है तो इनमें से अगर आंसर आएगा तो क्या आएगा दोस्तों? लॉर्ड कॉर्नवालिस आएगा, ठीक है। भारत में जो सिविल सेवा की शुरुआत करवाई थी वो लॉर्ड कॉर्नवालिस ने करवाई थी, और ये भारत में आया था कब? ये भारत में आया था सत्रह सौ पचासी से सत्रह सौ तिरानवे तक रहा था, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, सत्रह सौ पचासी से सत्रह सौ तिरानवे भारत में बंगाल का गवर्नर जनरल रहा, बंगाल का, बंगाल का गवर्नर नहीं था ये, बंगाल का गवर्नर जनरल था, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, हाँ, बंगाल का दूसरा गवर्नर जनरल था लॉर्ड कॉर्नवालिस, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इसके शासन भारत में सिविल सेवा शुरू हुई। एक बात दूसरा आपको मैं बता दूं दोस्तों, एग्जाम में क्वेश्चन आता है, लगान व्यवस्था के बारे में आपने सुना होगा दोस्तों। लगान व्यवस्था के बारे में बता दें तो लगान व्यवस्था में जो सबसे पहली लगान व्यवस्था थी, जिसको दोस्तों स्थायी बंदोबस्त कहते हैं, क्या बोलते हैं? स्थायी बंदोबस्त कहते हैं, जो परमानेंट सेटलमेंट है, या दोस्तों जमींदारी बंदोबस्त कहते हैं, ये दोस्तों सत्रह सौ तिरानवे में शुरू हुई थी और इस व्यवस्था के तहत भारत में कॉर्नवालिस ने ही इसको लागू करवाया था। क्लियर हो गया दोस्तों। लॉर्ड वेलेजली की बात करते हैं, लॉर्ड वेलेजली ध्यान रखिएगा, भारत में 1799, 1799 में भारत में एक नियम लेकर आया था ये, जिसको बोलते हैं दोस्तों सहायक संधि। कौन सी संधि? सहायक संधि की व्यवस्था ये लेकर आया। क्लियर हो गया। उसके बाद डलहौजी की बात करेंगे तो इसके एग्जाम पार्ट में सबसे ज्यादा जो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन आता है, हड़प की नीति। हड़प की नीति को कौन लेकर आया था दोस्तों? हड़प की नीति को लॉर्ड डलहौजी लेकर आया था। क्लियर हो गया कि नहीं? और इसी के शासन में भारत में क्या हुआ था? भारत में मुगल शासन खत्म हो गया था। क्लियर हो गया सभी का? तो इसको ध्यान रखिए दोस्तों और क्लास को शेयर भी करते रहिए, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? इतने सारे पॉइंट बता दूंगा, कोई हिलने का समय नहीं मिलेगा आपको, ठीक है। फटाफट बस केवल बनाते जाइए, लिखते जाइए, ठीक है। अब देखो मेरी बात को ध्यान सुनना, ये क्वेश्चन आपका क्या कह रहा है, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। इंग्लैंड की रानी अठारह सौ अट्ठावन में भारत की महारानी घोषित हुई थी, हुई थी या नहीं हुई थी? बिल्कुल हुई थी। ध्यान रखिएगा दोस्तों, महारानी विक्टोरिया, महारानी विक्टोरिया की बात करेंगे तो ध्यान रखिएगा, जब अठारह सौ सत्तावन का विद्रोह हुआ था तो अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद, अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद दोस्तों क्या हुआ, इस विद्रोह के बाद बोला गया कि भारत का गवर्नर जनरल अब वाइसरॉय बन जाएगा और अब विक्टोरिया यानी कि रानी का शासन होगा, तो ब्रिटेन की जो रानी होगी वो हमारी भी रानी होगी। तो ध्यान रखिएगा, भारत की महारानी जो बनाई गई वो आपकी ब्रिटेन की महारानी बनाई गई थी, ठीक है। तो विक्टोरिया बन गई थी। उसके बाद राजा जॉर्ज, क्या है ये, राजा जॉर्ज बी नहीं है दोस्तों, राजा जॉर्ज पंचम है। जॉर्ज पंचम तथा रानी मैरी ने 1911 में दिल्ली दरबार रखा। बिल्कुल सही है, ध्यान रखिएगा, ये वही जॉर्ज पंचम है दोस्तों, ध्यान रखना, ये वही जॉर्ज पंचम है जिसने बंगाल विभाजन रद्द किया था। क्लियर है? बंग भंग को रद्द करने कौन आया था दोस्तों? बंगाल विभाजन को रद्द करने के लिए कौन आया था? जॉर्ज पंचम इंडिया में आया था। क्लियर हो गया? ध्यान से सुन लीजिएगा, दोनों ही आंसर आपके सही है दोस्तों। तो यहाँ पर आपका क्या कह रहा है, दोनों ये इन कथनों में से कौन सा में कौन सा है, कौन सा है का बात कर रहा है, मतलब कि कौन सा सही है। तो इंग्लैंड की रानी अट्ठारह भारत की महारानी बनी, घोषित हुई, क्लियर हो गया, और दूसरा भी सही है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके क्या होंगे, यहाँ पर आपके दोनों ही सही होंगे, यानी कि आंसर आपका क्या होगा दोस्तों, यहाँ पर बी नहीं होगा, यहाँ पर आंसर क्या होगा आपका, उन्नीस सौ ग्यारह में दिल्ली दरबार रखा। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर आंसर आपका क्या होगा, आंसर आपका होगा बोथ होगा। ठीक है, आंसर आपका सी होगा। क्लियर है, आंसर आपका सी होगा। क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। PDF बेटा, PDF, हाँ भाई PDF के लिए जान लो, सभी लोग क्लास को देख लेंगे। Eight three zero three one nine seven seven five zero मैं रोज PDF डाल रहा हूं। हाँ, कल मैंने एक वादा किया था कि मैं आंसर भी दे दूंगा, अभी नहीं दिया मैंने, लेकिन मैं दे दूंगा आपको, आज रात में आंसर आ जाएगा। ठीक है, ये पूरा PDF आज का जो है ये भी आपको मिल जाएगा आपके टेलीग्राम ग्रुप पे। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, इस पे मुझे व्हाट्सएप करो आप लोग, आप मुझे व्हाट्सएप करोगे मैं आपको रिप्लाई करूंगा, मैं आपको रिप्लाई करूंगा। आप मुझे बस हाय सर लिखकर भेजो, हाय सर या हाय भैया या हाय भाई लिखकर भेजिए। ठीक है, तो यहाँ पे एक मिनट मैं बात, अरे आकाश बैटरी लो जा रही है, देखो यार, देख ही नहीं रहे हो। ठीक है, एक मिनट जरा रुकिएगा आप लोग। कौन सी बैटरी लगी है, आज नहीं थी क्या? इसको ऑन करो, क्लोज कर दूं आकाश, ये देखो देखो इधर आओ, इधर आओ, ये देखो क्या आ रहा है, वो आ रहा है ना लिख के, नहीं एक बार सभी लोग रिफ्रेश कर लेंगे जरा। हाँ ठीक है, ठीक है, अभी नहीं होगा आप लोगों को, अब एक बार आप लोग रिफ्रेश कर लीजिए। ठीक है, कोई बत्ती गुल नहीं हुई, सभी लोग एक बार क्लास को एक बार दोबारा से जरा इसको रिफ्रेश कर लीजिए, आ जाएगा। क्या है, चलिए अभी दिखाई दे रहा है सभी को, अभी सभी को दिखाई दे रहा है भाई? कोई बत्ती गुल नहीं हुई, चलिए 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 सभी लोग एक बार क्लास को भाई शेयर करो, है ना, क्लास को शेयर करो तो ही मजा आएगा। तो देखो इस नंबर पे मेरे को आप व्हाट्सएप करो, मैं आपको टेलीग्राम का लिंक दे दूंगा और टेलीग्राम के लिंक पर आप लोग आ जाओ, आप लोग को वहां पर क्या मिल जाएगी, PDF मिल जाएगी, विद आपको क्या मिल जाएगा, आंसर भी मिल जाएगा, ठीक है। मैं आंसर भी आप दे दूंगा, आप लोग को चेक कर रहा हूं मैं कि कितने लोग ईमानदारी दिखाते हैं, PDF के साथ क्लास में पढ़ने के लिए आएंगे तो मैं आंसर दूंगा, वरना फिर बाद में PDF देना भी बंद कर दूंगा, ठीक है। तो देखिए भाई यहां पर आपका आंसर क्या हुआ, यहां पर आंसर हो गया आपका बोथ, यानी कि सी हो गया। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, ये क्वेश्चन आपका मार्केट का बहुत तगड़ा क्वेश्चन है, अमृत बाजार पत्रिका। ध्यान रखिएगा दोस्तों, अमृत बाजार पत्रिका को किसने, ये की स्थापना किसने की थी, ध्यान रखिएगा दोस्तों, अमृत बाजार पत्रिका दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहां पर छोड़ दीजिए, यहां पर ये चारों गलत है आपके, ध्यान रखिएगा, आप यहां पर लिख लीजिएगा, ठीक है। चलिए अभी सभी को दिखाई दे रहा है भाई, अभी सभी को दिखाई दे रहा है तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करने। आकाश थोड़ा देख ले यार भाई। चलिए सभी को दिखाई दे रहा है, चलिए चलिए सभी लोग एक बार दबा के एक बार क्लास को शेयर कर दो यार, है ना। हाँ चलिए अब मेरी आवाज भी आ रही है।
तो क्लास के बीच में ऐसा तो ना फिर, तो इसलिए फिर पढ़ाने का मन भी नहीं करता है। चलो तो दोस्तों क्वेश्चन क्या कह रहा था आपका, ये अमृत बाजार पत्रिका के बारे में क्वेश्चन आया था। ध्यान रखिए दोस्तों, अमृत बाजार पत्रिका शिशिर कुमार घोष से संबंधित रहे हैं। तो ध्यान रखिए दोस्तों, शिशिर कुमार घोष द्वारा स्थापित ये पुस्तक, ये जो पत्रिका थी, शिशिर कुमार घोष द्वारा स्थापित ये जो पत्रिका थी, ध्यान रखिएगा बंगाल में, ध्यान रखिएगा बंगाल में अंग्रेजी और बंगाली भाषा में छपने वाली साप्ताहिक पत्रिका का नाम था। ये बहुत इंपॉर्टेंट पत्रिका है, ध्यान रखिएगा। आपने कभी नाम सुना होगा लॉर्ड लिटन का। ध्यान रखिएगा दोस्तों, भारत का एक वॉइसरॉय रहा है जिसका नाम था लॉर्ड लिटन। ध्यान रखिएगा, इस लॉर्ड लिटन ने क्या किया था दोस्तों, इस लॉर्ड लिटन ने 1774 में, 1774 में इस पर क्या लगाया था, एक वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लगाया था। ध्यान रखिएगा दोस्तों, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ध्यान रखिएगा दोस्तों, वर्नाकुलर प्रेस एक्ट लगाकर इस पत्रिका पर क्या लगा दी गई थी, रोक लगा दी गई थी। और इस पत्रिका को बाद में फिर छापा गया, लेकिन केवल अंग्रेजी भाषा में छापा गया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान से सुनिएगा। अब देखो यहां पर क्वेश्चन आपका अलग है, सभी लोग एक बार जरा क्लास को शेयर भी कर देंगे भाई। बांग्ला एंड इंग्लिश बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या था भाई, नेक्स्ट क्वेश्चन, नागरिक सेवाओं के लिए प्रतियोगी परीक्षा प्रणाली का सिद्धांत स्वीकार किया गया था। ध्यान रखिएगा दोस्तों, जो आपके आईसीएस सर्विसेज में, इंडियन सिविल सर्विसेज में जो प्री और मेंस के एग्जाम थे, तो दोस्तों कैसे थे आपके प्री और मेंस के जो एग्जाम होने शुरू हुए थे, वो शुरू हुए थे अठारह सौ तिरपन में, 1853 में। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। अठारह सौ तिरपन में एक एक्ट आया था, जिस एक्ट का नाम था दोस्तों चार्टर एक्ट। ध्यान रखिएगा, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन। इस अधिनियम में दोस्तों बोला गया था कि जो सिविल सेवा है, जो इंडियन सिविल सर्विसेज है, उसमें अब प्री और मेंस के एग्जाम कराए जाएंगे। तो इस सिस्टम को भारत में अठारह सौ तिरपन में आपकी परीक्षा प्रणाली को सिद्धांत स्वीकार किया गया था। ध्यान रखिएगा 1853 में हुआ था। मैं आपको बता दूं दोस्तों, ऑल इंडिया, इसको लिख लेना, all India civil services, all India civil services preliminary pre exams board, ध्यान रखिएगा दोस्तों, प्री एग्जाम्स बोर्ड, इस नाम का एक बोर्ड बनाया गया था। All India civil services preliminary examination board की स्थापना अठारह सौ तिरपन में भारत में हुई थी। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, कभी आपने नाम सुना होगा लॉर्ड मैकाले का, तो मैं आपको बता दूं ये सारा काम किसने करवाया था दोस्तों, ये सारा काम लॉर्ड मैकाले ने करवाया था, जो कि भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक था। ठीक है, गौतम संदीप जी, अरे हाँ यार, वो आपका वो बोल रहे थे ना, जो वर्नाकुलर प्रेस एक्ट दोस्तों 1788 था, ठीक है, 1778 था, 1782 में उसको हटाया था किसने, लॉर्ड रिपन ने हटाया था, सॉरी वो चौथा लिख गया, वो अठहत्तर है वहां पर, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। क्लास जब बीच में बाधित होती है ना तो यही होता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, किस अधिनियम के तहत लॉर्ड कॉर्नवालिस को अपनी काउंसिल को फैसलों को रद्द करने का अधिकार, इसको दोस्तों बोलते हैं क्या, इसको काउंसिल के फैसलों को रद्द करने के अधिकार को बोलते हैं हम क्या, इसको बोलते हैं दोस्तों अध्यादेश। ध्यान रखिएगा, अपनी काउंसिल, अपने जो अपना जो सहायक मंडल है उस मंडल के फैसले को रद्द करने का अधिकार किसको दिया गया था, लॉर्ड कॉर्नवालिस को दिया गया था। और ये दिया गया था दोस्तों 1793 के एक्ट में, चार्टर एक्ट में। क्लियर हो गया। ध्यान रखना, सबसे पहला अधिनियम जो भारत में आया था वो रेगुलेटिंग एक्ट 1773 था। फिर दोस्तों सत्रह में आया था पिट्स इंडिया एक्ट, और फिर आया था दोस्तों चार्टर एक्ट। तो पहला चार्टर एक्ट जो था वो चार्टर एक्ट था सत्रह सौ तिरानवे, और इस चार्टर एक्ट में गवर्नर जनरल को बोला गया था कि वो अपने काउंसिल के नियम को क्या कर सकता है, तोड़ सकता है। सोनू मिश्रा जी तिहत्तर नहीं होगा, तिरानवे होगा, ठीक है, 93 होगा, ठीक है। सभी क्लियर? तो सभी लोग दोस्तों एक बार क्लास में शेयर कर दो, वरना यार बीच में क्लास डिस्टर्ब होती है तो फिर गुस्सा आता है यार, है ना। तो सभी लोग एक बार क्लास में शेयर भी कर देंगे, है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय राजनीति में उन्नीस सौ सैंतालीस के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान दिया था? तो ध्यान रखिएगा 1947 के बाद किस महिला ने सर्वाधिक योगदान भारतीय राजनीति को दिया था, इनमें से, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इनमें से नाम आता है अरुणा आसफ अली का। ध्यान रखना दोस्तों, जो अरुणा आसफ अली थी ये लेडी एक, और इनके साथ एक लेडी और थी उषा मेहता, इनके साथ एक लेडी और थी उषा मेहता, और इनके साथ एक और थे राम मनोहर लोहिया। कौन था भाई? राम मनोहर लोहिया थे। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, राम मनोहर लोहिया, उषा मेहता और अरुणा आसफ अली, ये तीनों लोग दोस्तों क्या थे, ये फेमस रहे हैं, ये हीरो रहे हैं किसके, भारत छोड़ो आंदोलन के, ठीक है। जो भारत छोड़ो आंदोलन था दोस्तों, ध्यान रखना, ये भारत छोड़ो आंदोलन 1942 में चला और इसमें इन लोगों ने भूमिगत रेडियो प्रणाली शुरू की थी। तो अरुणा आसफ अली इसमें बहुत फेमस हुई थी। आजादी के बाद हिंदी को राष्ट्रीय भाषा बनाने के लिए मेन जो सलाह थी वो राम मनोहर लोहिया और अरुणा आसफ अली ने बहुत ज्यादा दी थी, ठीक है। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। वंदे मातरम गीत लिखा किसने लिखा था भाई? तो वंदे मातरम जो गीत लिखा था वो किसने लिखा था? बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा था। अब आपको यह बताना है दोस्तों कि वंदे मातरम किसमें लिखा गया, ठीक है। पहली बात, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा, वंदे मातरम जो गीत है, वंदे मातरम गीत किसमें लिखा गया आपको यह बताना है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा इसके बारे में यह बताना है कौन सा कांग्रेस का अधिवेशन था जिस अधिवेशन में इसको पहली बार गाया गया था, ठीक है। इसके बारे में आपको बताना है, बहुत सिंपल सा क्वेश्चन है, ठीक है। तो ये आपके बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, ये तो सभी को पता है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। हाँ देखो ये आपका आया, ठीक है, तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन क्या कह रहा है, 1878 का वर्नाकुलर प्रेस एक्ट किसने रद्द किया था? दोस्तों दोस्तों ध्यान रखना, एक रद्द है और एक लगाना है, ठीक है। अठारह सौ छियानवे बंकिम चंद्र चटर्जी बिल्कुल सही है, अठारह सौ छियानवे का अधिवेशन था, बिल्कुल सही था। और इस गाने को सबसे पहले गाया किसने था दोस्तों, ध्यान रखिएगा, गाया किसने था आपको ये बताना है, ठीक है। इस गाने को सबसे पहले गाया किसने था आपको ये बताना है, ठीक है। लिखा तो किसने है, बंकिम चंद्र चटर्जी ने लिखा है, लेकिन इस गाने को गाया किसने था आपको ये बताना है, ठीक है, ठीक है। चलिए इसके बारे में सभी लोग बताएंगे कि इस गाने को सबसे पहले गाया किसने था, ठीक है। उसके बाद दोस्तों ध्यान रखना, अभी मैंने आपको बताया था वर्नाकुलर प्रेस एक्ट, ध्यान रखिएगा इस एक्ट को लगाया लिटन ने था। किसने लगाया था इस एक्ट को दोस्तों? लगाया लिटन ने था, 1878 में लगाया था। और इस एक्ट को हटाया किसने था दोस्तों? इस एक्ट को हटाया था रिपन ने 1882 में, ठीक है। क्लियर हो गया कि नहीं? तो ध्यान रखिए दोस्तों, ये आपका बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ध्यान रखना। यहाँ रद्द करने की बात आ रही है तो रद्द किसने किया था दोस्तों? रद्द किया था किसने? लॉर्ड रिपन ने रद्द किया था। किसने किया था दोस्तों? लॉर्ड रिपन ने। इसको भारतीयों का मित्र भी कहते हैं, इसको भारतीयों का क्या बोलते हैं? मित्र भी कहते थे, ठीक है। क्लियर हो गया। उसके बाद लॉर्ड मिंटो के बारे में आपको पहले भी बता चुका हूं, लिटन के बारे में इसने लगाया था, इसने क्या किया था? हटाया। तो दोस्तों रद्द करने की बात आ रही है तो क्या होगा आपका? रिपन होगा। लगाने की बात आएगी तो लागू किसने किया था? लॉर्ड लिटन ने इसको लागू किया था, इसने इसको क्या किया था? रद्द किया। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? इंडियन अनरेस्ट, ध्यान रखिएगा बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, तो सभी लोग एक बार क्लास में शेयर भी करेंगे। अरे प्रतिभा पांडे जी, ये रविन्द्रनाथ टैगोर ने गाया था, ठीक है, ध्यान रखिए रविन्द्रनाथ टैगोर ने गाया था उसमें, और कोई स्वामी जी नहीं थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? इंडियन अनरेस्ट, ध्यान रखना दोस्तों, इंडियन अनरेस्ट का लेखक कौन था? वैलेंटाइन सिरोल। ध्यान रखिएगा दोस्तों, आंसर आएगा आपका वैलेंटाइन सिरोल। इंडियन अनरेस्ट जो थी, इस पुस्तक को लिखा था वैलेंटाइन सिरोल ने, और इसमें इसने बीजी तिलक के लिए बोला था कि बीजी तिलक को इसने कहा है क्या, इसने भारत में अशांति का दूत, भारत में, भारत में अशांति का दूत कहा था इसने किसको? भारत में अशांति का दूत इसने कहा था किसको? आपके बीजी तिलक को, ठीक है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, बीजी तिलक को भारत में अशांति का दूत वैलेंटाइन सिरोल ने इंडिया अनरेस्ट में बोला था, और यही इसका कहना था कि बीजी तिलक ही भारत में क्रांतिकारियों को भड़काते हैं, और बीजी तिलक ने इसके ऊपर मानहानि का दावा भी कर दिया था वैलेंटाइन सिरोल के ऊपर, ठीक है। ध्यान रखिएगा इसके बारे में, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, देखो वही क्वेश्चन आया जो मैंने आपको पहले बोला भी था अभी, कि अगर एग्जाम में क्वेश्चन आता है हंटर कमीशन, और हंटर कमीशन की रिपोर्ट किसके विकास पर विशेष जोर दिया गया था, तो देखो यहां पर कहीं भी आपका, कहीं भी यहां पर क्या नहीं लिखा है, यहां पर कहीं भी आपका जलियांवाला बाग कांड नहीं लिखा है। तो अगर हंटर कमीशन आएगा और जलियांवाला बाग कांड नहीं आएगा तो आप मारोगे प्राइमरी एजुकेशन, यानी कि दोस्तों प्राथमिक शिक्षा पर। ध्यान रखना दोस्तों, अठारह सौ बयासी में क्वेश्चन आपके सीक्वेंस से चल रहा है, 1882 में एक हंटर कमीशन इंडिया में आया था दोस्तों, वो प्राथमिक शिक्षा पर डिपेंड था, ठीक है, ध्यान रखिएगा। उसके बाद अगर दूसरे वाले हंटर कमीशन जो विलियम हंटर था उस कमीशन की बात करेगा तो वो कमीशन दोस्तों आया था 1919 में आया था और इस हंटर कमीशन को बनाया गया था जलियांवाला बाग कांड के लिए, ठीक है। तो जलियांवाला बाग कांड की जांच करने के लिए जो कमीशन आया वो 1919 में आया था। ये हंटर कमीशन 1882 में इंडिया में आया था। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है कि नहीं? वेरी गुड। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, सभी लोग क्लास में शेयर करो यार, है ना। अगर आपको आगे भी क्लासेस चाहिए, बहुत सारे क्वेश्चन चाहिए, PDF चाहिए, तो सभी लोगों को क्लास को शेयर करना पड़ेगा। किस एक्ट के द्वारा भारत के गवर्नर जनरल को अध्यादेश जारी करने का अधिकार मिला? ध्यान रखना, मैं आपको बता दूं यहां पर दोस्तों अध्यादेश की बात आ रही है। अध्यादेश क्या होता है? जब कोई भी, जब किसी का अधिकार ना चले, जब किसी की बैठक ना चल रही हो, तो उस समय हमारे देश का प्रेसिडेंट जो होता है वो अध्यादेश लागू कर सकता है, ठीक है। और अध्यादेश एक नियम की तरह ही लागू हो जाता है। ध्यान रखना मेरे दोस्त, ये अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस अधिनियम में दिया गया था ये आपको बताना है, ठीक है। तो इसके बारे में सभी लोग बताएंगे कि अध्यादेश जारी करने का अधिकार किसको मिला था, ठीक है, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान रखना, ये अध्यादेश जारी करने का अधिकार किस एक्ट में मिला था? 1861, 1861 में गवर्नर जनरल को, यानी कि जो वॉइसरॉय बन गया था, ध्यान रखिएगा, वॉइसरॉय जो बन गया था, वॉइसरॉय को या फिर गवर्नर जनरल भी लिख सकते हो, तो वॉइसरॉय को अध्यादेश जारी करने का अधिकार मिला था। और इस एक्ट के लिए एग्जाम में एक क्वेश्चन और आता है दोस्तों, इसको प्रतिनिधित्व का युग भी कहते हैं। इसको दोस्तों प्रतिनिधित्व का युग भी कहते हैं, यानी कि an era of representation, an era of representation बोला जाता है, क्योंकि भारत में पहली बार 1860 में भारत में पहली बार भारत में क्या पेश हुआ था? भारत में सबसे पहली बार बजट पेश हुआ था। और इसके बाद से बजट पर भारतीयों को अपना प्रतिनिधित्व करने का अधिकार मिला था इस अधिनियम में। क्लियर हो गया सभी का? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, उससे पहले मैं आपको एक चीज और बता दूं, ये जो 1833 है दोस्तों, इसी एक्ट के तहत मैकाले का भारत आगमन हुआ था। मैकाले का 1835 में आगमन हुआ था, कहां पर? भारत, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, मैकाले जो था पहला विधि सदस्य बनकर आया था इंडिया में, पहला विधि सदस्य बनकर आया था लॉर्ड मैकाले, जिसको आप लोग भारत में अंग्रेजी शिक्षा का जनक भी कहते हो, ठीक है, ठीक है। चलिए सभी लोग एक बार क्लास को जरा शेयर भी करो, है ना भाई, क्लास को शेयर करो, उसके बाद मजा आएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित में से सबसे बाद में क्या हुआ था? अब ये पूछ रहे हैं कि निम्नलिखित में से सबसे बाद में क्या हुआ, ध्यान रखिए, हड़प की नीति, बंगाल का विभाजन, स्थायी बंदोबस्त और सहायक संधि। तो ध्यान रखना दोस्तों, सहायक संधि को लेकर आए थे 1799 में, कौन लेकर आया था सर? लॉर्ड वेलेजली लेकर आया था, ठीक है। स्थायी बंदोबस्त अभी मैंने आपको बताया, एग्जाम में पूछा जाता है 1793, इसको कौन लेकर आया था? लॉर्ड कॉर्नवालिस लेकर आए थे, ठीक है।
बंगाल का विभाजन 1905 में हुआ था और ये कौन, किसने किया था दोस्तों? ये लॉर्ड कर्जन ने किया था। क्लियर हो गया। और दोस्तों जो हड़प की नीति है ये भारत में कौन लेकर आया था? डलहौजी लेकर आया था। क्लियर हो गया। तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, यहां पर सबसे जो अंत में, जो सबसे पहले हो रहा है वो ये था और जो सबसे बाद में है वो ये है, यानी कि आंसर आपका हो जाएगा बी। आंसर हो जाएगा बी। सबसे अंत में क्या हुआ था दोस्तों? सबसे बाद में बंगाल का विभाजन हुआ था। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है? चलिए लॉर्ड विले, चलिए बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? क्वेश्चन काफी है तो हम लोग फटाफट करेंगे। उसके बाद निम्नलिखित में से किसके अंतर्गत भारत में सर्वप्रथम न्यायालय की स्थापना हुई? ध्यान रखना मेरे दोस्त, मैं आपको बता दूं, मैं पिछले क्वेश्चन में आपको ये बताने वाला था कि रेगुलेटिंग एक्ट 1773 ब्रिटिश शासन द्वारा भारत में लागू किया गया पहला अधिनियम, ब्रिटिश शासन द्वारा भारत में लागू किया गया जो पहला अधिनियम था वो कौन सा था? रेगुलेटिंग एक्ट था। और ध्यान रखिएगा भारत में सुप्रीम कोर्ट का गठन, जो सुप्रीम कोर्ट का दोस्तों गठन हुआ था, ये सुप्रीम कोर्ट का गठन 1774 में कैलकाटा में हुआ था। और ये जब कैलकाटा में इसका गठन हुआ तो इसी अधिनियम के तहत हुआ था, रेगुलेटिंग एक्ट 1773। अभी मैंने थोड़ी देर पहले आपको ये भी बताया था अठारह सौ तिरपन में भारत में सिविल सेवा में प्रिलिमिनरी एग्जामिनेशन यानी प्री मेंस के एग्जाम शुरू हुए थे, ठीक है। उसके बाद इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन तो छोड़ दीजिए, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935, ध्यान रखना इस अधिनियम के बारे में एक और चीज पूछी जाती है। बर्मा का, बर्मा को भारत से अलग किया गया था, बर्मा को भारत से अलग कर दिया गया था, यानी कि जो म्यांमार है ना, म्यांमार को भारत से क्या कर दिया गया था? अलग कर दिया गया था। कौन से अधिनियम में? 1935 के अधिनियम में। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? पत्रकार के कर्तव्य का निर्वहन करते हुए जेल जाने वाले प्रथम भारतीय जो थे वो कौन से थे? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, इनमें से जो सबसे ज्यादा जेल जो गए हैं वो दोस्तों बीजी तिलक है, ठीक है। और ध्यान रखिएगा बीजी तिलक जो थे, ध्यान रखिएगा इनके दो अखबार बड़े फेमस थे, एक था दोस्तों केसरी और एक था मराठा। ये दो अखबार इनके बहुत फेमस रहे हैं। एक केसरी था, ये दो इनके अखबार हैं। और ये केसरी और मराठा की अगर हम बात करें तो ध्यान रखिए जो केसरी था ये मराठी भाषा में था, ठीक है। ये किस भाषा में था दोस्तों? ये मराठी भाषा में था। और जो मराठा था ये इंग्लिश लैंग्वेज में था, ठीक है, ये इंग्लिश लैंग्वेज में था, तो इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। सभी लोग एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे भैया, है ना। मैं हमारे को भारत से बिल्कुल सही है, ठीक है। तो सीना चौधरी जी आपका बहुत बहुत स्वागत है बेटा, है ना। और सारे क्वेश्चन के आंसर फटाफट देना, बहुत ज्यादा टफ क्वेश्चन नहीं है लेकिन ध्यान से देने पड़ेंगे, ठीक है। तो केसरी और मराठा, केसरी मराठी भाषा में था या अंग्रेजी भाषा में था, और ये इसके तहत जेल गए। भारत में क्रांतिकारियों का पितामह कहते हैं किसको? बीजी तिलक को। ध्यान रखिएगा भारत का जो पहला हत्याकांड था, भारत का जो पहला हत्याकांड माना जाता है वो हत्याकांड भी किसने करवाया था दोस्तों? बीजी तिलक ने करवाया था। इन्होंने कराया था अठारह सौ सत्तानवे में, 1897 में पुणे में पुणे हत्याकांड जो हुआ था, दो अंग्रेज अधिकारी थे, कर्नल रैंड और आयस। ध्यान रखना, रैंड और आयस नाम के दो अंग्रेज अधिकारी थे जिनको गोली मरवाई थी किसने? बीटी तिलक ने, दामोदर चापेकर और बालकृष्ण चापेकर के हाथों मरवाया था, ठीक है। ये पहला हत्याकांड था, वो उन्होंने कराया था। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। Next question, madam Bhikaji Cama के संबंध में कुछ क्वेश्चन आ रहा है और ये क्वेश्चन आपको अभी मैं कई चीजें बता भी चुका हूं, तो क्वेश्चन का आंसर आपको बताना है, ठीक है। तो चलिए सभी लोग इसका आंसर बताएंगे भाई, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर भी कर देंगे भाई, है ना। मैडम भिकाजी कामा के बारे में क्वेश्चन पूछ रहा है आपसे, क्या देखिए जरा, ठीक है। चलिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, मैडम कामा ने या मैडम भिकाजी कामा ने उन्नीस सौ सात में पेरिस में आयोजित अंतरराष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में राष्ट्रीय ध्वज फहराया था, ठीक है। उसके बाद क्या कह रहा है, मैडम कामा दादाभाई नौरोजी की निजी सचिव रही हैं। मैडम कामा के माता पिता पारसी थे। उपरोक्त कथनों में से कौन सा सही है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर आपका क्या ये पूछ रहे हैं कि ये जो चार पॉइंट है ना, तीन पॉइंट जो है, इनमें से कौन सा आंसर आपका सही है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आपका आंसर जो यहाँ पर सही होगा वो कौन सा होगा। ये ऐसा कुछ नहीं था, किसी अंतरराष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन में इन्होंने ध्वज नहीं लहराया था, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, वास्तविकता में ये पारसी माता पिता की बेटी थी और मैडम कामा दादाभाई नौरोजी की निजी सचिव भी रही है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा यहाँ पर दो और तीन सही है, यानी कि आंसर आपका क्या होगा दोस्तों, बी होगा, ठीक है। उन्नीस सौ सात में पेरिस के स्टटगार्ट में इन्होंने झंडा लहराया था, लेकिन कोई अंतरराष्ट्रीय सोशलिस्ट सम्मेलन नहीं हुआ था जिसमें इन्होंने झंडा लहराया, ठीक है। क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल। देखो ये बउआ टाइप क्वेश्चन है, इसको बोलते हैं बउआ। क्या बोलते हैं दोस्तों? इसको बोलते हैं बउआ क्वेश्चन। तो बउआ क्वेश्चन का आंसर बताइए, ठीक है। हाँ, गणेश महोत्सव बेटा, गणेश महोत्सव अठारह सौ तिरानवे में नहीं आया था गौतम जी, गणेश महोत्सव अठारह सौ तिरानवे में नहीं, अच्छा हाँ सॉरी सॉरी सॉरी, गणेश महोत्सव अठारह सौ तिरानवे था। गणेश चतुर्थी अठारह सौ तिरानवे में आई थी और शिवाजी महोत्सव जो था वो अठारह सौ पचानवे में आया था, बिल्कुल सही। उसके बाद स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल, कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि स्वतंत्र भारत का अंतिम या पहला गवर्नर जनरल जो थे वो सी राजगोपालाचारी थे। अगर दोस्तों स्वतंत्र भारत आ रहा है ना, अब भारत का अंतिम गवर्नर जनरल जिसे बोला गया है वो कौन है? सी राजगोपालाचारी है, ठीक है। स्वतंत्र भारत का नहीं, सॉरी गलत हो गया यार, ठीक है। देखो यहाँ पर भारतीय गवर्नर जनरल नहीं पूछ रहा है, स्वतंत्र भारत का अंतिम गवर्नर जनरल पूछ रहा है दोस्तों, तो आंसर हो जाएगा आपका लॉर्ड माउंटबेटन होगा, ठीक है। क्यों? क्योंकि यहां पर भारत का अंतिम भारतीय गवर्नर जनरल पूछता ना, अगर यहां पर भारतीय गवर्नर जनरल पूछता तो राजगोपालाचारी होते, होते या नहीं होते, ठीक है। हाँ माउंटबेटन होगा, नहीं नहीं राजगोपालाचारी जी नहीं होंगे बेटा, विक्की वीर जी नहीं होगा, राजगोपालाचारी नहीं होगा, ठीक है। माउंटबेटन होगा क्योंकि यहां पर भारतीय नहीं लिखा है, अगर भारतीय लिखा हो गया होता तो श्री राजगोपालाचारी होते, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ये क्वेश्चन आपके एनटीपीसी में कई बार पूछा गया है, मैं आपको पहले भी बोल चुका हूं। देखो कालिदास से रिलेटेड बहुत सारे ग्रंथ और बहुत सारे काव्यों के बारे में पूछा गया है।
मुंशी प्रेमचंद के बारे में बहुत सारी चीजें पूछी गई हैं, जैसे गोदान एग्जाम में रटा हुआ है, एक गोदान और एक गबन सबसे ज्यादा एग्जाम पूछे जाते हैं। गोदान और गबन दोनों एक ही लेखक की रचनाएं हैं, उनका नाम है दोस्तों क्या, मुंशी प्रेमचंद है। तो ध्यान रखिए, ये इंग्लिश वाले वर्ड छोड़ दीजिएगा। मुंशी प्रेमचंद की रचनाएं हैं जिसको हम क्या बोलते हैं, गोदान और क्या बोलते हैं दोस्तों, गबन कहते हैं। क्लियर हो गया सभी का? क्लियर है कि नहीं है दोस्तों? ध्यान रखिएगा, ये निराला जी के बारे में भी एग्जाम में क्वेश्चन आते हैं और कालिदास तो भर भर के एग्जाम में आते हैं, भर भर के आते हैं, ठीक है। 1936, 1936 में जो कांग्रेस का लखनऊ अधिवेशन हुआ था, लखनऊ सेशन में इनको पहली बार सम्मानित भी किया गया था, ठीक है। लखनऊ सेशन में इनको पहली बार सम्मानित भी किया गया था मुंशी प्रेमचंद जी को, ठीक है। तो ये भी ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। बनारस हिंदू विश्वविद्यालय, देखो अगर दोस्तों एग्जाम में आएगा आपका क्या, एग्जाम में आएगा दोस्तों क्या, सेंट्रल हिंदू कॉलेज लिखकर आएगा, तो सेंट्रल हिंदू कॉलेज में आप नाम लोगे किसका, सेंट्रल हिंदू कॉलेज में आप नाम लोगे एनी बेसेंट का, ठीक है। यहां पर नाम लोगे किसका, एनी बेसेंट का नाम लोगे। लेकिन अगर एग्जाम में बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी आया तो ध्यान रखिए यहां पर नाम आप किसका लेंगे, मदन मोहन मालवीय जी का नाम लेंगे। जब सेंट्रल हिंदू कॉलेज के प्रांगण में 1916 में जब बैठक की गई थी तो उस दौरान मदन मोहन मालवीय जी ने इसका नाम दिया था क्या, इसका नाम दिया था बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी। क्लियर हो गया सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, इनमें से कौन भारत में मुस्लिमों की उच्च शिक्षा के पथ प्रदर्शक रहे? ध्यान रखिए दोस्तों, मुस्लिमों को इस्लामिक शिक्षा से दूर करने वाला और मुस्लिमों को अंग्रेजी शिक्षा के लिए प्रेरित करने वाला जो बंदा था वो सैयद अहमद अली अहमद थे, ठीक है, सॉरी सर सैयद अहमद खान थे, ठीक है। तो सैयद अहमद खान दोस्तों ये वही है जिन्होंने Anglo Mohammedan Anglo Mohammedan Mohammedan Oriental College, Anglo Mohammedan Oriental College की क्या की थी, स्थापना की थी, ठीक है। यही दोस्तों आगे चल के क्या बन गया, अलीगढ़ मुस्लिम यूनिवर्सिटी बन गया। इन्होंने ही दोस्तों अलीगढ़ मूवमेंट या अलीगढ़ आंदोलन भी चलाया था, ठीक है। और ये अलीगढ़ आंदोलन के प्रणेता भी रहे और ये बोलते थे मुस्लिमों को कि अंग्रेजी शिक्षा पढ़ो, बाकी सब छोड़ दो, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, क्लियर हो गया सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, नेक्स्ट क्वेश्चन जरा ध्यान से देखेंगे, थोड़ा लंबा क्वेश्चन है और ध्यान से इसको पढ़ेंगे, ठीक है। चलिए क्वेश्चन देखते हैं भाई, क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे सभी लोग, ठीक है। और सभी लोग क्लास को एक बार शेयर भी करो, ठीक है। सैयद अहमद अली है भैया, बता तो दिया बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, चार्टर, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए, करते हैं भाई। चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को उत्साहित कर दिया गया।
उत्साहित कर दिया। गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट अठारह सौ अट्ठावन के अंतर्गत ब्रिटिश संसद ने ईस्ट इंडिया कंपनी को पूर्णतः समाप्त कर भारत में सीधे शासन का उत्तरदायित्व ग्रहण किया। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, दूसरा वाला तो बिल्कुल सही है। ध्यान रखिएगा अठारह सौ सत्तावन के विद्रोह के बाद रानी का शासन इंडिया में आ गया और ईस्ट इंडिया कंपनी के शासन को खत्म कर दिया गया, यानी आपका यहाँ दूसरा वाला बिल्कुल सही है। तो दूसरा वाला सही है तो यार ये वाला तो होगा नहीं, ठीक है, और ये वाला होगा नहीं। अब आपको ये पूछ रहा है कि यहाँ पर सी सही है या बी सही है, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ये आपका फर्स्ट वाला गलत है, तो आंसर हो जाएगा आपका बी। अब सुनो, चार्टर एक्ट अठारह सौ तिरपन के द्वारा ईस्ट इंडिया कंपनी के भारतीय व्यापार के एकाधिकार को उत्साहित किया गया, ऐसा नहीं था। ध्यान रखिए दोस्तों, अठारह सौ तिरपन के एक्ट के तहत तो भारत में क्या हुआ था, भारत में ईस्ट इंडिया कंपनी का शासन लगभग लगभग खत्म हो चुका था, उत्साहित नहीं किया गया था। ठीक है, तो ध्यान रखिए दोस्तों, ये वाला पॉइंट आपका क्या था, गलत था। क्लियर हो गया? चलिए, तो आंसर हो गया आपका बी। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहे हैं अब दोस्तों, यहाँ पर आपके आए क्या भारत, यहाँ पर आपके आए संविधान के क्वेश्चन। अब जरा ध्यान से सुनेंगे और सभी लोग संविधान के क्वेश्चन पे आएंगे भाई, ठीक है। तो दोस्तों यहाँ पर आपके जो संविधान के क्वेश्चन है, ध्यान रखिएगा आपके एग्जाम में जो सबसे ज्यादा पूछे जाते हैं स्रोत वगैरह के बारे में, वो एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। ठीक है, तो भारतीय संविधान की कौन सी विशेष व्यवस्था इंग्लैंड से ली गई है? तो इंग्लैंड से ली गई जो व्यवस्था जो इंडिया में थी उनमें ऑप्शन है क्या, संसदीय प्रणाली, संघीय प्रणाली, मूल अधिकार और सर्वोच्च न्यायालय। ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, पार्लियामेंट्री सिस्टम, पार्लियामेंट्री सिस्टम जो था दोस्तों, ये कहां से लिया गया, ब्रिटेन से लिया गया। जैसे हमारे देश में संसद होती है, हमारे देश में संसद होती है, हमारे यहां दोस्तों लोकसभा और क्या होती है, राज्यसभा होती है, होती है या नहीं होती है? बिल्कुल वैसे ही दोस्तों ब्रिटेन में होती है house of commons, house of commons, और ब्रिटेन में होती है दोस्तों हाउस ऑफ लॉर्ड्स होती है। ठीक है, हाउस ऑफ लॉर्ड्स। तो दो सदन उनके यहां भी होते हैं, तो इसको पार्लियामेंट्री सिस्टम कहते हैं। और ये हमने कहां से लिया था, ये हमने दोस्तों कहां से लिया, ये हम लोगों ने ब्रिटेन से लिया था। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान का कौन सा लक्षण आयरिश संविधान से अनुप्रेरित है? देखो मेरी बात ध्यान सुना, आयरलैंड के संविधान से आप सभी लोगों को पता है कि आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया था, बताइए भाई, आयरलैंड के संविधान से क्या लिया गया था दोस्तों? राज्य के नीति निर्देशक तत्वों को, जो कि संविधान के आर्टिकल नंबर 36 से लेकर आर्टिकल नंबर इक्यावन में है, इनको नीति निर्देशक तत्व कहते हैं। और दोस्तों ये पार्ट आते हैं पार्ट नंबर चार, पार्ट नंबर चार में दोस्तों नीति निर्देशक तत्वों को शामिल किया गया था। ठीक है, सभी क्लियर है। उसके बाद राष्ट्रपति के निर्वाचन की प्रक्रिया जो है आपको यह बताना है और मौलिक कर्तव्य के बारे में बताना है कि ये कहां से ले गए थे। ठीक है, वरना ये आगे क्वेश्चन आ भी रहा है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत क्या है? अभी अब लोगों ने पढ़ा था कि ब्रिटिश शासन ने भारत में 1773 से 1935 तक भारत में कई सारे अधिनियम लागू किए। उनमें से जो आखिरी अधिनियम था वो यही था, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट उन्नीस सौ पैंतीस।
गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 के 70% बिंदु हमारे संविधान में क्या किए गए हैं, शामिल किए गए हैं। तो जो इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन के जो लार्जेस्ट सिंगल सोर्स थे वो गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिए गए थे। क्लियर हो गया सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, सभी लोग क्लास को एक बार शेयर भी करेंगे, तो सभी लोग यहाँ पर क्लास में शेयर भी करेंगे, मन लगा के पढ़ाई करेंगे भाई, ठीक है, यहाँ पर कोई बातें नहीं करेगा, ठीक है। भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था के बारे में पूछ रहा है, तो ध्यान रखिए दोस्तों, संघीय व्यवस्था हमने कहां से ली है दोस्तों? हमने कनाडा से ली है। कहां से लिया है दोस्तों? हम लोगों ने संघीय व्यवस्था की जो सिस्टम था वो कहां से लिया था? वो हम लोगों ने लिया था कनाडा से। क्लियर हो गया सभी का? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का जो विभाजन है, ध्यान से मेरी बात को सुनना, भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्य, केंद्र और राज्यों के बीच शक्तियों का जो विभाजन है, जिसमें केंद्र सूची, राज्य सूची और समवर्ती सूचियां आती हैं, उनके बारे में आपसे पूछ रहा है। तो कह रहा है कि भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की जो अवधारणा है वो कहां से ली गई थी, ठीक है, तो आपको ये बताना है। तो सभी लोग इसके बारे में बताएंगे भाई। छत्तीसवें का आंसर बताइए मेरे, छत्तीसवें का, भारतीय संविधान में जो समवर्ती सूची थी वो कहां से ली गई थी, बताइए भाई। हाँ भाई मेरे भाई ज्योति सिंह जी पढ़ते जाइए। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन बताइए भाई, कहां से ली गई थी दोस्तों? ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान के अंतर्गत जो संघ राज्य के बीच शक्तियों का जो विभाजन था वो कहां से लिया गया था, ठीक है, तो कहां से लिया गया था दोस्तों? वो भी आपका कहां से लिया गया था? कनाडा से ही लिया गया था। क्लियर हो गया सभी का? क्लियर है? क्लियर है कि नहीं है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार। देखो भाई, मौलिक कर्तव्य भारत में बहुत बाद में आए हैं और ये आए थे दोस्तों from the constitution of Russia. ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये बहुत बाद में लाए गए और ये लाए गए इंदिरा गांधी जी के शासन में। बयालीसवां संविधान संशोधन कौन सा था भाई? बयालीसवां संविधान संशोधन 1976, और इस संविधान संशोधन के तहत एक नया पार्ट बना था, पार्ट नंबर फोर ए बना, और एक नया आर्टिकल बना था आर्टिकल नंबर इक्यावन ए। आर्टिकल नंबर इक्यावन ए में हमारे दस मौलिक कर्तव्य शामिल किए गए थे, लेकिन दोस्तों अब कितने हैं? ग्यारह कर्तव्य हैं। कितने कर्तव्य हैं? ग्यारह कर्तव्य। तो ये कहां से लेगा था? रशिया। हो सकता है एग्जाम में रशिया लिखकर ना आए तो ये लिखकर आएगा, यूएसएसआर लिखकर आएगा, या दोस्तों सोवियत संघ लिखकर आएगा। तो कभी अगर एग्जाम में सोवियत लिखकर आता है तो मान लेना कि वो रशिया ही है, ठीक है, सभी का क्लियर है? चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। भारतीय संविधान में शामिल नीति निर्देशक तत्व सिद्धांत किसके संविधान से प्रेरित थे? तो दोस्तों ये तो सभी को पता है किसके थे, आयरलैंड के संविधान से। ये क्वेश्चन दोबारा आ गया आपका, तो सभी लोग इसको ध्यान से सुनेंगे, ठीक है।
बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही। हाँ वो यूएसएसआर भी लिखकर आ सकता है वहां पर, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। फंडामेंटल राइट्स, साक्षी बिल्कुल सही है, फंडामेंटल राइट्स कहां से ले गए आपके यूएसए से, और जो फंडामेंटल ड्यूटीज है वो रशिया से ले गए, ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? तो देखो अभी साक्षी ने इसका आंसर दिया था भाई, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों के बारे में अगर बात करेंगे तो दोस्तों ध्यान रखिएगा वहां पर किसका नाम आता है आपका, वहां पर आपका नाम आता है किसका, अमेरिका का। यूएसए से हमने क्या लिया है, देखो बिल्कुल कभी कंफ्यूज नहीं होना है। मौलिक अधिकार जो है, जो अधिकार है वो दोस्तों कहां से ले गए हैं, आपके यूएसए से ले गए हैं। और अगर हम बात करेंगे मौलिक कर्तव्य की बात करेंगे तो कर्तव्य कहां से ले गए हैं दोस्तों, कर्तव्य आपके रशिया से ले गए। क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली कहां से ली गई थी? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, सरकार की जो संसदीय प्रणाली ली गई वो कहां से? नवलेंद्र बेटा बातें कम करो वरना तुम जाने वाले हो, ठीक है, तुम जाने वाले हो नवलेंद्र, बहुत देर से देख रहा हूं तुमको यहां बातें करते हुए, ठीक है। तो दोस्तों ध्यान रखिएगा ये क्वेश्चन आपका लैंग्वेज को चेंज किया गया है, फिर से वही क्वेश्चन है कि ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन से, ब्रिटेन के संविधान से हमने क्या लिया था, हम लोगों ने आपकी पार्लियामेंट्री सिस्टम लिया गया था। ध्यान रखिएगा एग्जाम में क्वेश्चन और आ जाता है कि भारत में जो संसदीय प्रणाली थी ये कब लागू हुई थी, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये आपकी कब लागू हुई थी, ये आपकी 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को, 26 नवंबर उन्नीस सौ उनचास को ये क्या हो गई थी, ये लागू हो गई थी, ठीक है, क्लियर है, इसको ध्यान रखिएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत के संविधान निर्माताओं ने न्यायिक पुनरावलोकन, दोस्तों ध्यान रखना यहां पर आपका जुडिशियल रिव्यू की बात कर रहा है, तो न्यायिक पुनरावलोकन पुनरावलोकन के विचार को ग्रहण किया था, ठीक है। तो ये विचार दोस्तों कहां से आया था कि न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को कहां से लिया गया, तो ये भी आपका कहां से लिया गया था दोस्तों, ये भी आपका अमेरिका से लिया गया था। कहां से लिया गया था दोस्तों, अमेरिका से लिया गया था। सभी लोग एग्जाम में क्लास को शेयर भी करेंगे भाई, वहीं पर अटके हुए हैं, बिल्कुल सही है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन ध्यान रखिएगा, आज आप लोग के दो तरीके क्वेश्चन है संविधान में, एक तो स्रोत के क्वेश्चन मैंने बहुत दिए हैं क्योंकि एग्जाम में बहुत आते हैं। कानून के समान संरक्षण वाक्य कहां से लिया गया, ध्यान रखिएगा दोस्तों, कानून वैसे तो भारत का कानून देखें तो देखो एक सिंपल सी बात तुम्हें बताऊं, अगर लड़का लड़की को छेड़ेगा ना और लड़की अगर बोलेगी जाकर कि लड़का छेड़ रहा है तो पुलिस बहुत पेलने वाली है, ठीक है, बहुत मारती है पुलिस। उसके बाद अगर मान लो बेटा तुम्हें लड़की ने छेड़ दिया, किसने छेड़ दिया, अगर मान लो लड़की ने छेड़ दिया बेटा और तुम रो रो के गए कहा पुलिस के पास कि लड़कियां छेड़ रही हैं, तो भैया आपको लड़कियों से तो नहीं बचा जाएगा, पुलिस वाले अलग से आपकी मौज ले लेंगे, बेटा लो दुनिया छेड़ने के लिए परेशान है, तुम्हें छेड़नी तो दिक्कत हो रही है। तो ध्यान रखिएगा वैसे तो भारत के कानून में समान संरक्षण नहीं है, लेकिन इस वाक्य को कहां से लिया गया आपको यह बताना है। क्यों ये वाक्य भी दोस्तों कहां से लिया गया था, ये वाक्य भी आपका अमेरिका से लिया गया था, लेकिन ये वाक्य केवल किताबों में है, ये वाक्य सच्चाई में नहीं है, ठीक है, क्योंकि हाँ वाक्य सच्चाई में नहीं है दोस्तों, सच्चाई में लड़के पहले बहुत जाते हैं ना। अगर किसी लड़की ने बेटा मजाक में भी कह दिया ना, इसीलिए दूर रहना जीवन में, लड़की ने मजाक में भी कह दिया पुलिस वाले से अंकल जी ये छेड़ रहा है, तो मजाक में भी पहले जाओगे तुम, समझे, इसीलिए दूर रहना। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में आपात उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 और कहां से ले गए थे? तो दोस्तों ध्यान रखना, ये आपका लिया गया था कहां से? ये आपका लिया गया था जर्मनी नहीं दिया यहाँ, हाँ ले दिया, जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से। ध्यान रखिए दोस्तों, जर्मनी के वीमर कॉन्स्टिट्यूशन से बोला गया था कि अगर जनता ना माने तो जनता को आपात लगा दो। वैसे ये व्यवस्था 1935 में दी गई थी लेकिन पूरी तरह नहीं थी, तो उसके बाद ये व्यवस्था कहां से ली गई दोस्तों? जो व्यवस्था थी वो जर्मनी से ली गई थी, यानी कि आपका ऑप्शन नंबर हो जाएगा बी। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में राज्य के नीति निर्देशक तत्वों की संकल्पना, ये क्वेश्चन रिपीट हो गया है। ये संकल्पना कहां से ली गई? अच्छा, ऑप्शन में आपके अलग अलग तरीके से दे रहा है। तो नीति निर्देशक तत्व सिद्धांतों की संकल्पना कहां से ली गई थी? तो ध्यान रखना दोस्तों, ये आपका होगा नहीं, ये आपका होगा नहीं, ये आपका होगा नहीं। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये आयरलैंड से और फिर स्पेन भी लिखा है। तो ध्यान रखना, कभी अगर एग्जाम में आयरलैंड नहीं आता है तो मैं आपको बता दूं, जब तक आयरलैंड दोस्तों ब्रिटेन के अधीन नहीं था तब तक ब्रिटेन आयरलैंड पर कब्जा किसका था? स्पेन का था। ठीक है, तो ध्यान रखिएगा, जब तक आयरलैंड पर कब्जा ब्रिटेन का नहीं था तब तक कब्जा किसका था? स्पेन का था। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, आयरलैंड की जगह आपसे एग्जाम में क्या पूछ सकता है? स्पेन भी आ सकता है। क्लियर हो गया सभी का? सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए डीपीएसपी आयरलैंड क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? भारतीय संविधान भारत राष्ट्रपति द्वारा, बहुत बढ़िया क्वेश्चन है, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया? सर अगर नामांकन की बात करेंगे, किसकी बात करेंगे? अगर नामांकन की बात करेंगे सर तो ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा कि सभी लोगों को पता है कि संसद में कितने सदन होते हैं सर? संसद में दो सदन होते हैं, एक आपका लोकसभा और एक हो गया क्या राज्यसभा। तो लोकसभा में दोस्तों मैक्सिमम हो सकते हैं पांच सौ बावन, जिनमें से जो दो रखे गए वो जो नियम चेंज हो रहे हैं उनको भी भूल जाना, अभी हम लोग कॉमन नियम देख रहे हैं। तो दो एंग्लो इंडियन की जो व्यवस्था रखी गई थी संविधान में, वो व्यवस्था थी ये नामांकित होंगे, और यहां पर 12 सदस्यों, 250 में से 12 सदस्यों को राष्ट्रपति क्या करता है? नामांकित करता है। तो ये व्यवस्था भी कहां से ली गई थी दोस्तों? ये व्यवस्था भी कहां से ली गई है? ये व्यवस्था भी आयरलैंड से ली गई थी। कहां से ली गई थी भाई? ये व्यवस्था भी आपकी आयरलैंड से ही ली गई थी। ठीक है नवरेंद्र, आखिरी बार बोल रहा हूं नवरेंद्र बेटा, आखिरी बार बोल रहा हूं तुमको, ठीक है, नहीं तो अब अब मैं बोलूंगा नहीं, ठीक है, फिर रोना मत मेरे को, फिर रोगे तुम, मुंह लेके रोते हो है ना, अब यहाँ चाची चाचा कर रहे हो तुम, है ना, फिर अभी मुंह लेके रोगे कि सर आपने मेरे को ब्लॉक कर दिया। तो संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया था? ध्यान रखिएगा, भारत में अगर बात करें तो अगर संविधान की परिभाषा की बात आएगी कि कभी भी संविधान को परिभाषित करना है तो उसके लिए दोस्तों भारत में कौन आता है? संविधान को परिभाषित करने का काम सर्वोच्च न्यायालय का, और संविधान के संरक्षक के रूप में इसीलिए सर्वोच्च न्यायालय को घोषित किया गया है। तो आपको यह बताना है कि संविधान का संरक्षक कौन है। तो ध्यान रखिएगा यह भी कहां से लिया गया था दोस्तों, यह भी आपका अमेरिका के कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। तो देखो यहां पर क्या लिखा है, फ्रॉम द यूएस कॉन्स्टिट्यूशन, यानी कि अमेरिका का संविधान। समझ में आया? तो ध्यान रखिए दोस्तों, हमारे भारत में मौलिक अधिकार, फंडामेंटल राइट्स का भी रक्षक कहते हैं। मौलिक अधिकार का रक्षक है कौन? सुप्रीम कोर्ट, ठीक है। और संविधान की परिभाषा, संविधान की परिभाषा की बात अगर आएगी तो संविधान की परिभाषा भी कौन देता है? सुप्रीम कोर्ट ही देती है। क्लियर हो गया सभी का? तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे भाई, है ना। नवलेंद्र, ठीक है, नवलेंद्र तुम जाने वाले हो बेटा, ठीक है, तुम्हारे दिन पूरे हो गए, ठीक है। चलो नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में उल्लेखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना किससे प्रेरित है? देखो, स्वतंत्रता, इक्वालिटी और बंधुता, फ्रेटर्निटी की जो, जो सिस्टम है वो हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कहां से लिए गए हैं, आपको ये बताना है। तो दोस्तों ध्यान रखिए, भारतीय संविधान में जो स्वतंत्रता, समानता जो सिस्टम है ये कहां से लिया गया था? ये सबसे लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन से लिया गया। ध्यान रखिएगा, दुनिया का सबसे शांत और सीधा कॉन्स्टिट्यूशन माना जाता है किसका? फ्रांस का। तो दुनिया का सबसे लिबरल कॉन्स्टिट्यूशन है किसका? फ्रांस का माना जाता है, जहां पर जनता को खुले तौर पे सारे अधिकार होते हैं। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये समानता स्वतंत्रता का नियम जो था ये संविधान फ्रांस के संविधान से लिया गया, ठीक है। ध्यान रखिएगा, ये वही फ्रांस है जिस फ्रांस ने हमें एक शब्द दिया, जिस वर्ड का नाम क्या था? रिपब्लिक। ध्यान रखना दोस्तों, ये जो गणतंत्र शब्द है, कौन सा शब्द है? ये जो गणतंत्र शब्द है ना, ये हमने कहां से लिया है? ये हमने फ्रांस से लिया है। हमारा राष्ट्रपति अप्रत्यक्ष आता है, लेकिन फ्रांस का राष्ट्रपति प्रत्यक्ष चुनकर आता है, इसीलिए वो गणतंत्र बोलते हैं। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार लिया था। क्या कह रहा है ये क्वेश्चन? भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार लिया था। The post of collector in India was borrowed by the colonial rule from where? ठीक है, फ्रांसीसी क्रांति आप दिनेश।
ठीक है। दिनेश, अगर ज्यादा जबान चलाओगे ना तो तुम्हारी भी जबान कटेगी, ठीक है। मेरे से ज्यादा जबान नहीं चलाना दिनेश, है ना। आपने PDF मेरे को मांगा, आप PDF मेरे से मांगते हो, मैं आपको सब चीजें बताता हूँ और आपसे मैं बात भी करता हूँ, लेकिन इस तरीके से अगर बात करोगे ना मेरे भाई तो क्लास भी नहीं चलाऊंगा मैं, क्लास ही बंद कर दूंगा, ठीक है। इतना ध्यान रखना, ठीक है। मूड सनक गया ना तो फिर मैं क्लास नहीं देखता, फिर ऑफलाइन ऑनलाइन नहीं देखता, फिर मैं यहीं शुरू हो जाऊंगा तुम्हारे लिए, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, भारत में कलेक्टर का जो पद था ये औपनिवेशिक शासन ने उधार लिया था कहां से? इंग्लैंड से। औपनिवेशिक शासन की बात हो रही है दोस्तों, भारत की बात हो रही है, तो ध्यान रखिएगा, ध्यान रखिएगा, भारत की बात हो रही है कि हमारे भारत में जो औपनिवेशिक शासन चल रहा था, तो ध्यान रखिए उस समय कलेक्टर का पद कहां से लिया गया था दोस्तों? ये इंग्लैंड से लिया गया था, जो आज भी चल रहा है, ठीक है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन, विधि के समक्ष समानता, कानून की नजर में हर कोई क्या है? समान है। ये समानता आती है आर्टिकल नंबर 14, संविधान का अनुच्छेद नंबर 14 साफ साफ कहता है कि कानून के समक्ष सभी को क्या है? समानता है। कानून के समक्ष सभी को क्या है? समानता है। कानून के समक्ष सभी को क्या है? समानता है। तो इस बात में क्वेश्चन पूछा जा रहा है कि कानून के समक्ष समानता किसके तहत दी गई थी, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये भी कहां से ली गई है? कानून के समक्ष समानता हमारी कहां से ली गई है? इंग्लैंड के से ही ली गई है, यानी 49 का आंसर क्या हो जाएगा? कानून के समक्ष समानता, विधि के समक्ष समानता दोस्तों कहां से है? इंग्लैंड से, ठीक है। ये आर्टिकल नंबर 14 में आता है, ठीक है। सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? देखो इस प्रकार के वर्ड जब एग्जाम में आते हैं तो हम लोग टेढ़े हो जाते हैं। क्वेश्चन बहुत सिंपल है दोस्तों, सॉवरेन पार्लियामेंट की बात कर रहा है या सॉवरेनिटी की बात कर रहा है या संप्रभुत्व सत्ता की बात कर रहा है। संप्रभुत्व, सॉवरेन का मतलब क्या होता है? संप्रभुत्व होता है। और दोस्तों ध्यान रखना, ये जो सर्वसत्ता संपन्न की जो बात हुई थी ये भी हमने कहां से ही ली थी? ये भी हमने इंग्लैंड से ही ली थी। क्लियर हो गया कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? तो नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार, मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार जो था, देखो उसी क्वेश्चन को घुमा के बोला गया है, ध्यान रखिएगा। सरदार स्वर्ण सिंह, मेरी बात को ध्यान से सुनना, सरदार स्वर्ण सिंह, एग्जाम में ये क्वेश्चन आता है। सरदार स्वर्ण सिंह जो थे, सरदार स्वर्ण सिंह की एक कमेटी बनी थी और ये कमेटी जो थी, ये कमेटी बनाई गई थी दोस्तों छिहत्तर में नहीं बनी थी, ये कमेटी बनी थी 1975 में। और सरदार स्वर्ण सिंह समिति को बोला गया था कि जाओ और दुनिया में ढूंढो कि भारत में मौलिक कर्तव्य कहां से लिए जाएं। तो ध्यान रखिएगा ये कर्तव्य, देखो यहीं पर क्वेश्चन मैंने आपको बोला था कि अगर एग्जाम में रशिया लिखकर नहीं आया तो एग्जाम में क्या लिखकर आएगा दोस्तों? एग्जाम में सोवियत यूनियन यानी सोवियत संघ लेकर आएगा। तो ध्यान रखिए दोस्तों, सोवियत संघ या इसी को यूएसएसआर भी लिख सकते हैं। और ध्यान रखना, भारत में जो मौलिक कर्तव्य आए थे वो किस समिति द्वारा दिए गए थे? सरदार स्वर्ण सिंह समिति द्वारा दिए गए थे, ठीक है।
शुरुआत में हिंदी से थे, ठीक है, शुरुआत से हिंदी में थे बेटा, ठीक है, शुरुआत में तुम आए नहीं है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों के स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश से लिया गया? तो ध्यान रखिएगा, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त जो मौलिक अधिकार हमें मिले हैं, इसका स्थगन, मौलिक अधिकारों को जब संविधान में रखा गया तब पहले यह बोला गया कि ये कभी स्थगित नहीं किए जाएंगे। फिर बाद में ये हुआ, दो केस आपको ध्यान होंगे, मैं आपको ये एक्सप्लेन करूंगा बाद में, अभी मैं बता दे रहा हूं जिनको याद है। एक केशवानंद भारती का केस था केरल वाला, और एक था आपका वो हेनरी गोलकनाथ, हेनरी गोलकनाथ वर्सेस पंजाब राज्य। हेनरी गोलकनाथ के केस में एक हेनरी गोलकनाथ नाम का व्यक्ति था जिसके मर जाने के बाद उसकी संपत्ति पर पंजाब सरकार ने कब्जा कर लिया। तो हेनरी गोलकनाथ के केस में उसकी संपत्ति उसके बच्चों को दे दी गई, लेकिन केशवानंद भारती के केस में उसकी संपत्ति सरकार ने ले ली। तो सरकार ने साफ बोल दिया कि मौलिक अधिकारों का स्थगन भी किया जा सकता है। तो स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश से लिया गया है, आपको इसका आंसर बताना है, आपको इसका आंसर बताना है, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, ये सिस्टम बाद में रखे गए हैं, ये जर्मनी से लिए गए। पहले ये बोला जाता था कि मौलिक अधिकारों को क्या नहीं किया जाएगा, संशोधित नहीं किया जाएगा, लेकिन बाद में केशवानंद भारती के केस के बाद इसको संशोधित किया गया, ठीक है, क्लियर हो गया। और संपत्ति का अधिकार जो आपका आर्टिकल नंबर 31 है, संविधान का आर्टिकल नंबर 31 संपत्ति का अधिकार क्या कर दिया गया, खत्म कर दिया गया था, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन सर क्या कह रहा है? नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में, देखिए क्वेश्चन क्या कह रहा है, उसी क्वेश्चन को कैसे घुमा के बोलते हैं। संयुक्त राज्य अमेरिका यानी यूएसए की बात हो रही है, यूएसए के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन सी व्यवस्था शामिल की गई थी? तो ध्यान रखना दोस्तों, ये उसी क्वेश्चन को उल्टा घुमा के आप पूछ रहे हैं कि यूएसए से हमने क्या लिया है। तो फेडरल गवर्नमेंट ली है, फंडामेंटल राइट लिए है, इंडिपेंडेंट एंड इंपार्शियल। तो ध्यान सुन लीजिएगा, स्वतंत्र और निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय और न्यायिक पुनरावलोकन या उपर्युक्त सभी। तो आपको यह बताना है कि यूएसए से हमने इसमें क्या लिया है, ठीक है। तो यूएसए से हमने क्या लिया है, तो ध्यान रखना मेरे दोस्त, फेडरल गवर्नमेंट का सिस्टम भी हमने किससे लिया था, यूएसए से। फंडामेंटल राइट्स भी किससे ली थी, यूएसए से। सुप्रीम कोर्ट की व्यवस्था जो निष्पक्ष थी वो भी यूएसए से ली। तो आंसर यहां पर क्या हो जाएगा, उपर्युक्त सभी। तो देखो अभी तक आपका एक एक क्वेश्चन थे, अब मैंने सीधे आपको इस क्वेश्चन पूछा गया है कि यूएसए से हमने क्या लिया है, तो यूएसए से ये चारों चीजें हमने ली हैं, संघीय शासन व्यवस्था, मौलिक अधिकार, स्वतंत्र और निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय और उपर्युक्त सभी। क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, देखिए भाई नेक्स्ट क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ेंगे जरा सभी लोग, ठीक है।
भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में किसने छोड़ा? तो भारत के संविधान में जो सबसे सर्वाधिक जो प्रभाव है, देखो उसी क्वेश्चन को कैसे हुआ है, यहां पर कहीं नहीं लिखा आपसे 1935, नहीं लिखा ना आपसे 1935 कहीं नहीं लिखा। अब आपको ये पूछ रहा है कि यहां पर, यहां पर क्या पूछ रहा है भाई, ठीक है, तो ध्यान रखें यहां पर आपने क्या नहीं लिखा, 1935 में नहीं लिखा है, है ना। लेकिन ध्यान रखो यहां पर आपका ब्रिटिश कॉन्स्टिट्यूशन, कॉन्स्टिट्यूशन ऑफ, ये तो आपके वो देश है जहां से हमने दो चार पॉइंट लिए, यहां से हमने नीति निर्देशक तत्व लिए, यहां पे हमने संघीय सरकार और मौलिक अधिकार लिए, संसदीय प्रणाली ब्रिटेन से ली, लेकिन जो मैक्सिमम पॉइंट है वो कहां से लिए हैं, गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935 से लिए हैं। तो हो सकता है एग्जाम में ये लेकर ना आए, लेकिन आपको इसको ध्यान रखना है। संविधान के जो मेन बिंदु है कहां से लिए गए हैं, भारत शासन अधिनियम 1935 से लिए गए थे, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय संविधान में संघवाद किस देश से लिया गया? दोस्तों ध्यान रखना, अभी फेडरलिज्म का अभी मैंने आपको क्वेश्चन बताया, आंसर क्या होगा आपका, आंसर होगा आपका ए। आंसर क्या होगा आपका, संघवाद का नियम कहां से लिया गया था दोस्तों? और विपिन मिश्रा, मैंने आपका क्वेश्चन पढ़ लिया मेरे भाई, मेरे को व्हाट्सएप का नंबर मैंने दिया है आपको, व्हाट्सएप का नंबर मैंने दिया है, तो आप उसको कृपया करके आप उसको क्या कीजिए, कृपया करके आप उसको मेरे को व्हाट्सएप करिए, मैं आपको आंसर दूंगा। ये जगह नहीं है आपको उस समय क्वेश्चन के आंसर देने के, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन को जरा ध्यान से देखेंगे सभी लोग। ये आपके इकोनॉमिक्स के क्वेश्चन यहां से स्टार्ट हो गए। अब इकोनॉमिक्स में क्वेश्चन बहुत ज्यादा हार्ड नहीं आते हैं, तो उसको जरा ध्यान से देखेंगे, ठीक है। तो भारतीय रिजर्व बैंक का कार्य नहीं है, कहते हैं कि आरबीआई, आरबीआई को बोलते हैं बैंकों का बैंक। जो बैंक, जैसे बैंक हमारे लिए होती है वैसे बैंकों के लिए कौन है भाई, आरबीआई। तो आरबीआई का काम क्या है, नोटों का निर्गमन करना, बैंकों का बैंक बनना, सरकार का बैंक बनना, या फिर क्या है, जनता से जमा स्वीकार करना। तो ध्यान रखना दोस्तों, ये काम नहीं है किसका, ये काम नहीं है किसका, आरबीआई का। आरबीआई को बैंकों का बैंक कहते हैं, बिल्कुल सही है। जैसे हम बैंकों से ऋण लेते हैं वैसे बैंकें ऋण लेती हैं किससे, आरबीआई से। सरकार का जितना भी स्वर्ण रखा होता है वो सब आरबीआई में ही रखा होता है, बिल्कुल सही है। नोटों का निर्गमन, ध्यान रखना ये एग्जाम में बहुत पूछा जाता है। भारत में नोटों का निर्गमन की व्यवस्था आरबीआई ने 1957 में शुरू करी थी, ठीक है, जिसको दोस्तों मिनिमम रिजर्व सिस्टम कहते हैं। यह भी क्वेश्चन आपका आगे आ रहा है, ठीक है। न्यूनतम आरक्षण अनुपात जो था, न्यूनतम आरक्षण अनुपात उन्नीस सौ सत्तावन से शुरू किया गया, वो भी आरबीआई का काम था। लेकिन ये जो जनता से पैसा लिया जाता है तो हम लोग कभी आरबीआई में पैसा नहीं जमा करते, यानी कि ये काम आरबीआई का नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहा है, who controls the credit generated by merchant banks. ध्यान रखिएगा, व्यापारिक, सॉरी एक मिनट ध्यान से सुनिएगा, व्यापारिक बैंकों द्वारा जनित साख का नियंत्रण कौन करता है, आपको ये बताना। तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे, ठीक है।
व्हाट्सएप पे PDF भेजूंगा, मैं यही करता रहूं आपके लिए। मैंने जब आपको लिंक बोल दिया है, आपको लिंक मैंने दिया है, तो आप लिंक पे क्यों नहीं आते बाबू मेरे? लिंक पे भी आ जाया करो बाबू। आपको यहां पर बाबू बउआ करूं मैं, करूं तो बताओ, करूं? चलिए ध्यान से सुनिएगा सभी लोग, क्लास को शेयर भी करते रहेंगे भाई, है ना। अब सुनो मेरी बात, क्या है, व्यापारिक बैंकों का जनित साख, जैसे हमारे साख के लिए बैंकें काम करती हैं, वैसे बैंकों के साख के लिए, व्यापारिक बैंकों के साख के लिए कौन काम करता है भाई? आरबीआई काम करती है। क्लियर है? ये जो एसबीआई है, एसबीआई को क्या बोलते हैं दोस्तों? एजेंट ऑफ आरबीआई कहते हैं। आरबीआई के एजेंट के रूप में काम करती है कौन? एसबीआई, जिसका गठन 1955 में किया गया था। ठीक है, क्लियर है कि नहीं है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, व्यापारिक बैंकों का जो साख नियंत्रण है वो कौन करता है भाई? रिजर्व बैंक करती है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है? भारत में करेंसी नोट जारी करता है। देखो भाई, करेंसी नोट की अगर बात करेंगे तो केवल आपका जो एक रुपए का जो नोट था, कहते थे कि एक रुपए का नोट अब तो छपना ही बंद हो गया, इस पर साइन होते हैं वित्त सचिव के। किसके होते हैं दोस्तों? इस पर साइन होते हैं वित्त सचिव के। उसके बाद बाकी जितना भी काम है दोस्तों वो किसके द्वारा किया जाता है? बाकी जितना भी काम है दोस्तों वो किसके द्वारा किया जाता है? रिजर्व बैंक के द्वारा, है ना। क्लियर है कि नहीं? क्लियर है कि नहीं? क्या बोल रहे हैं भाई ये? तो सभी लोग एक बार क्लास को शेयर करो भैया ना। 1921 में इंपीरियल बैंक थी बेटा, बाद में वो एसबीआई बन गई थी, बिल्कुल सही है, ठीक है। चलो, अब भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है आपको ये बताना है, ठीक है। भारत में करेंसी नोट कौन जारी करता है? तो दोस्तों यहाँ पर फाइनेंस मिनिस्टर नहीं होगा, यहाँ फाइनेंस मिनिस्टर, देखो मेरे दोस्त, वित्त मंत्रालय वित्त की जांच करता है, लेकिन वित्त मंत्रालय नोट नहीं जारी करता है। कौन करता है भाई? आपका भारतीय रिजर्व बैंक करती है, ठीक है। अभी तो बोला था 1957 में न्यूनतम आरक्षण अनुपात, ध्यान रखिएगा, न्यूनतम आरक्षण अनुपात की बात करेंगे तो न्यूनतम आरक्षण अनुपात की व्यवस्था किसने लागू की थी? आरबीआई ने उन्नीस सौ सत्तावन में लागू की थी। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत का केंद्रीय मुद्रा जारी करने वाला बैंक कौन सा है? एक ही क्वेश्चन को अलग-अलग तरीके से दिए जाते हैं। तो देखो, भारत में केंद्र मुद्रा जारी करने वाला बैंक कौन सा है, ये भी कौन सा होगा भाई? केंद्रीय मुद्रा, एक रुपए का नोट छोड़ दीजिए, उसके बाद सारे के सारे वित्त, एक तो वित्त सचिव है, उसके बाद आपके केवल कौन आते हैं? आपका केवल आरबीआई आता है। आता है कि नहीं आता है? तो ध्यान रखिएगा, स्टेट बैंक ऑफ इंडिया नहीं, कौन आएगा दोस्तों? रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया का। एक ही क्वेश्चन को कई तरीके से एग्जाम में जब पूछा जाता है, तो अगर हम आरबीआई की बात करेंगे सर, आरबीआई की स्थापना कब हुई थी? आरबीआई की स्थापना 1935 में हुई थी, लेकिन आरबीआई की जो स्थापना हुई थी वो आरबीआई एक्ट 1934 के तहत हुई थी, ठीक है। आरबीआई एक्ट 1934 के तहत आरबीआई का गठन 1935 में गठन किया गया था, ठीक है। और आरबीआई का जो गठन हुआ था दोस्तों वो हिल्टन यंग कमेटी के सलाह पर हुआ था। कौन सी समिति थी भाई?
हिल्टन यंग कमेटी की सलाह पर आरबीआई का गठन किया गया था। अगर कभी एग्जाम में क्वेश्चन आ जाए कि आरबीआई की प्रारंभिक पूंजी क्या थी, तो सर आरबीआई की प्रारंभिक पूंजी जो थी वो पांच करोड़ रुपए थी। पांच करोड़ की पूंजी से आरबीआई में क्या हुआ था, आरबीआई का गठन हुआ था उन्नीस सौ पैंतीस में। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत में विदेशी विनिमय संचय का प्रतिरक्षक कौन है? तो विदेशी विनिमय जो भारत में विदेशी विनिमय संचय जो है, यानी कि India foreign exchange is a protector of accumulation. तो ध्यान रखिएगा भारत में विदेशी विनिमय का संचय कौन करता है, आपको ये बताना है, ठीक है भाई बताइए, भारत में विदेशी विनिमय का संचयन कौन करता है, कौन करता है? तो ये भी आपका क्या है, ये भी आपका, हाँ हिल्टन यंग कमेटी, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, बिल्कुल सही, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत में विदेशी विनिमय भी जिसको करना होता है दोस्तों वो भी कौन ही करता है, आपकी रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया ही करती है, ठीक है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? तो देखिए ये सारे काम आपको एक एक क्वेश्चन मैंने आपको सारे आरबीआई के काम बता दिए। अब भारत में केंद्रीय बैंक के सभी कार्यों को कौन सा बैंक संपादित करता है? तो ध्यान रखिए दोस्तों, अभी मैंने आपको क्या बोला था, केंद्रीय बैंक यानी कि आपकी होगी आरबीआई, ठीक है, और एजेंट ऑफ आरबीआई दोस्तों कौन है, एजेंट ऑफ आरबीआई आपकी कौन है, एसबीआई है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, देखो क्या बोला है, भारत में केंद्रीय बैंक यानी कि आरबीआई, आरबीआई के सभी कार्यों को कौन सा बैंक संपादित यानी कि उसको परफॉर्म करवाता है, तो कौन करता है भाई, आपका स्टेट बैंक ऑफ इंडिया करती है। क्लियर है? आरबीआई के एजेंट के रूप में काम करती है कौन, एजेंट ऑफ आरबीआई, या आरबीआई के एजेंट के रूप में काम करती है कौन, आपकी एसबीआई काम करती है। क्लियर हो गया? एसबीआई के बारे में बात करेंगे दोस्तों, बहुत लंबा है ये, ध्यान रखिएगा आप, ठीक है, उसको ध्यान रखिएगा। सबसे पहले bank of Bengal, bank of Bengal, bank of Bombay और बैंक ऑफ मद्रास, ये तीन बैंकें मिलाई गई थी। तो इन तीन बैंकों को मिलाकर 1921 में क्या बनाया गया था, इंपीरियल बैंक बनाई गई थी, ठीक है। कौन सी बैंक बनी थी भाई, इंपीरियल बैंक बनी थी। और ये इंपीरियल बैंक 1955 में जब राष्ट्रीयकृत हो गई थी तो इसी को क्या बोला गया था दोस्तों, एसबीआई बोला गया था। क्या बोला गया था, एसबीआई, ठीक है। इसकी आठ अलग अलग संस्थाएं थी जो कि धीरे धीरे इसमें क्या कर दी गई है, धीरे धीरे इसमें मर्ज कर दी गई है, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में, दिनेश ज्यादा मैसेज मत करो, दिनेश ज्यादा मैसेज मत करो, मूड सनकेगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, एक बार सुन लिया आपका, ठीक है, आपका ज्ञान देख लिया। नेक्स्ट, भारत का आर्थिक सर्वेक्षण प्रत्येक वर्ष सरकारी तौर पर, देखो अगर आर्थिक सर्वेक्षण की बात आती है ना सर, देखो आरबीआई एक स्वायत्त संस्था है, आरबीआई इंडिपेंडेंट सिस्टम के रूप में काम करती है। लेकिन अगर भारत सरकार की ओर से सरकारी तौर पर अगर आर्थिक सर्वेक्षण करना होता है दोस्तों, तो वहां पर कौन करता है? तो वहां पर आपका कौन करेगा दोस्तों? वित्त मंत्रालय द्वारा किया जाता है, ठीक है। वित्त मंत्रालय जो कि आपकी पांच वर्ष के लिए बनती है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों ये सरकारी तौर पर काम करते हैं, ठीक है। तो सरकार की तरफ से वित्त का जो जितना भी लेन देन, जितना भी जो सर्वेक्षण है, सर्वे है, वो वित्त मंत्रालय करेगा। सर योजना आयोग की बात करेंगे, सर योजना आयोग को ही आज हम लोग क्या बोलते हैं सर? नीति आयोग। कह दो आप लोग, इस बार भर भर के एग्जाम में आया था दोस्तों, नीति आयोग, नीति आयोग, योजना आयोग, नीति आयोग, ये सब बहुत पूछा गया था आपके एनटीपीसी में, है ना। और योजना आयोग का गठन दोस्तों कब हुआ था? 1950 में हुआ था। 1950 में 15 मार्च 1950 को योजना आयोग का गठन किया गया था भारत में, और इसके बाद आपका पंचवर्षीय योजना के लिए निर्माण करवाया गया था, ठीक है। सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। निम्नलिखित में से किस बैंक में कोई व्यक्ति अपना खाता नहीं खोल सकता? तो देखो कौन, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया में हम क्या नहीं कर सकते, अपना खाता नहीं खोल सकते, क्योंकि ये किसके लिए नहीं है? ये जनता के लिए नहीं है, ये बैंकों के लिए है। तो बैंकों के लिए जितने भी सिस्टम होते हैं आरबीआई के, ध्यान से सुन लेना, एग्जाम में ये सब चीजें आएंगी, सुनना मेरी बात। एक आता है आपका सीआरआर, ये एक प्रकार का अनुपात है जिसको नकद आरक्षण अनुपात या कैश रिजर्व रेशियो कहते हो आप, ठीक है। ये एसएलआर, इसको बोलते हैं सांविधिक तरलता अनुपात या स्टेट्यूटरी लिक्विडिटी रेशियो, ध्यान रखना। रेपो रेट इसके बारे में एग्जाम में आता है, रिवर्स रेपो रेट इसके बारे में एग्जाम में आता है, ठीक है। तो इस प्रकार के क्वेश्चन आपसे एग्जाम में बहुत सारे पूछे जाते हैं, ठीक है। ये सारे रेट जारी करने का अधिकार केवल किसके हाथ में होता है? आरबीआई के हाथ में होता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? सभी क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई? नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? वह भारतीय राज्य जिसका वित्तीय लेन देन भारतीय रिजर्व बैंक के माध्यम से नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, वो भारतीय राज्य जिसका वित्तीय लेन देन भारतीय आरबीआई के अधीन नहीं आता है, आपको ये बताना है, ठीक है। बताइए भाई। तो ध्यान रखिए दोस्तों, अभी तक जो आपकी स्टेट बैंक ऑफ सिक्किम थी ना, सिक्किम भी असली इसमें नहीं आती थी, लेकिन ध्यान रखिएगा जम्मू कश्मीर का जितना भी वित्तीय सिस्टम है, जम्मू कश्मीर का वित्तीय सिस्टम आरबीआई के अधीन वित्तीय संबंध नहीं होता है, आरबीआई से इसका कोई भी वित्तीय संबंध नहीं है, ठीक है। तो आंसर हो जाएगा आपका जम्मू एंड कश्मीर। लेकिन अभी अगर ये क्वेश्चन पुराना होता है ना, तो मैं आपको बता दूं दोस्तों, अभी हाल ही में लॉकडाउन में स्टेट बैंक ऑफ जो सिक्किम थी, स्टेट बैंक ऑफ सिक्किम भी दोस्तों स्वतंत्र थी, ये भी स्वतंत्र थी, अब नहीं है, क्योंकि अभी हाल ही में आरबीआई ने स्टेट बैंक ऑफ सिक्किम को मनाकर अपने अधीन कर लिया है, तो अब ये आपका आंसर नहीं होगा। उसके बाद अब केवल कौन बचा? जम्मू एंड कश्मीर। भारत में ये दो राज्य थे पहले, सिक्किम भी था और जम्मू कश्मीर भी था, ठीक है। क्लियर हो गया। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की मुद्रा नीति का उद्देश्य नहीं है। ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर ये क्या कह रहा है?
भारतीय रिजर्व बैंक की मुद्रा नीति का उद्देश्य इनमें से कौन सा नहीं है? तो देखो, आर्थिक विकास को प्रोत्साहित करना, वांछनीय दिशा में सीधा क्रेडिट करना, मुद्रास्फीति के दबाव को नियंत्रित करना और सामाजिक न्याय सुनिश्चित करना। तो यहां पर आपको पूछ रहा है कि मुद्रा नीति का उद्देश्य कौन सा नहीं है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहां पर आपका इंश्योरिंग सोशल जस्टिस, यानी कि आपका जो डी वाला ऑप्शन है, डी वाला ऑप्शन यहां पर क्या होगा, सही होगा। होगा या नहीं होगा, होगा या नहीं होगा, ठीक है। क्योंकि सामाजिक न्याय की बात आती है तो सामाजिक न्याय में आपको आरबीआई का कोई काम नहीं है। आरबीआई कोई भी प्रकार के न्याय व्यवस्था के लिए काम नहीं करती है। हाँ, अगर आर्थिक व्यवस्था की बात की जाएगी तो आरबीआई काम करेगी, सीधा क्रेडिट अगर बैंकों को देना होगा तो वो देगी। आपका मुद्रा स्फीति यानी कि इन्फ्लेशन और डिफ्लेशन, इन दोनों व्यवस्थाओं को सुधारने का काम आरबीआई का होता है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते भाई। भारतीय रिजर्व बैंक से संबंधित निम्नलिखित कथनों का अध्ययन कर नीचे दिए गए कोट में सही उत्तर दीजिए। तो देखो भाई, आपको यहाँ पर मैक्सिमम क्वेश्चन जो है इधर उधर आपके आरबीआई से ही रिलेटेड है और सबसे ज्यादा क्वेश्चन यहीं से आते भी हैं, ठीक है। देखो, यह शीर्ष बैंक है, ठीक, यह मुद्रा आपूर्ति को नियंत्रित करती है, ठीक है, यह व्यापारिक घरानों की ऋण प्रदान करती है और यह नाबार्ड के कार्यों को निरीक्षण करती है। तो आपको बताना है कि इनमें से कौन सा सही है, कौन से सही है। एक सही है, एक दो सही है, दो तीन सही है, तीन चार सही है, आपको ये बताना है। तो सभी लोग दोस्तों क्लास को एक बार शेयर भी करते रहो भैया ना, सभी लोग दोस्तों क्लास को एक बार शेयर भी करेंगे, ठीक है। चलिए, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर आपका क्या है, ध्यान रखिएगा आपका शीर्ष बैंक है, बिल्कुल सही है, यानी कि वन सही होगा, वन सही होगा, ये वाला आपका सही नहीं होगा, ठीक है। मुद्रा आपूर्ति का नियंत्रण करती है, बिल्कुल सही है, यानी दो सही है, यानी कि दो सही है, दो सही है, सब में आ रहा है। और तीसरा, ये व्यापारिक घराना, भैया आरबीआई किसी घराने को पैसा नहीं देती है, ठीक है। अगर घराने को देना होता तो सबसे अमीर घराना मेरा ही होता। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ तीसरा वाला गलत हो जाएगा, यानी आपका ये सही हो गया, ये गलत हो गया। और दोस्तों ध्यान रखिएगा आपका यहाँ पर क्वेश्चन क्या आ रहा है, यहाँ पर आ रहा है आपका जो ये नाबार्ड के कार्यों का निरीक्षण करती है, बिल्कुल सही है, नाबार्ड के कार्यों का निरीक्षण करने का काम भी किसका है, आरबीआई का है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहाँ पर आंसर क्या हो जाएगा, वन टू और फोर हो जाएगा। वन टू और फोर आपके बिल्कुल सही है, तीसरा वाला आपका सही नहीं है। मेरी बात को ध्यान से सुन लीजिएगा। जो नाबार्ड है दोस्तों, नाबार्ड की स्थापना भारत में कब हुई थी आपको यह बताना है, ठीक है। नाबार्ड की स्थापना भारत में कब हुई थी? भारत की सबसे बड़ी जो ग्रामीण बैंकों की जो बाप है वो कौन सी है, नाबार्ड है। आपको इसके बारे में बताना है कि इसकी स्थापना कब हुई थी, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारतीय रिजर्व बैंक की लेखा वर्ष की अवधि क्या है? भारतीय रिजर्व बैंक की जो लेखा जो लेखा जोखे का जो वर्ष है, जो वित्त वर्ष है, उसके बारे में पूछ रहा है कि उसका वर्ष कौन सा है, ठीक है। सभी लोग क्लास को शेयर भी करेंगे भैया ना।
नवलेंद्र, नवलेंद्र एक बार और देखूंगा, अब की नहीं देखूंगा मैं, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर आपका क्या कह रहा है, यहां पर आपका बोला है भारतीय रिजर्व बैंक की लेखा वर्ष की अवधि क्या है। तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर कोई भी आपका अप्रैल टू मार्च नहीं रखना है आपको, आपको रखना है भारतीय रिजर्व बैंक की जो लेखा वर्ष है उसकी अवधि क्या होती है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, ये जुलाई से जून होती है, इस चीज को ध्यान रखना। ये वित्त वर्ष की बात नहीं कर रहा है, अगर वित्त वर्ष की बात करेगा ना दोस्त तो वहां पर आप आंसर मारोगे क्या, अप्रैल से लेकर मार्च तक। अगर आरबीआई के लेखा वर्ष की बात करेगा दोस्तों, वो जुलाई से क्या होता है, जून होता है। इस चीज को ध्यान रखना, ये चीज आपकी गलत हो सकती है। अगर फाइनेंशियल ईयर की बात करेगा, सारे बैंकों की जो फाइनेंशियल ईयर होता है दोस्तों वो आपका यही होता है, कौन सा आपका अप्रैल टू मार्च होता है, लेकिन केवल आरबीआई का होता है दोस्तों जुलाई से जून होता है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है भाई, इंपीरियल बैंक की स्थापना किस वर्ष की गई थी? तो अभी आप लोगों ने पढ़ा था इंपीरियल बैंक की स्थापना किस वर्ष हुई थी भाई, 1921 में हुई थी, ठीक है। 1955 में किसकी स्थापना हुई थी, इसकी एसबीआई की स्थापना हुई थी। 1921 में दोस्तों इंपीरियल बैंक बनी थी, जो कि तीन बैंकों को मिलाकर बनाई गई थी। 1935 में भारत में आरबीआई का गठन हुआ था, ठीक है। और आरबीआई का जो मेन जो नियम लागू हुआ था उन्नीस सौ उनचास में आरबीआई, आरबीआई संशोधन अधिनियम लागू हुए थे, आरबीआई अमेंडमेंट एक्ट लागू हुए थे उन्नीस सौ उनचास में, ठीक है। उसके बाद से आरबीआई अपना काम ठीक से करनी शुरू हो गई थी, ठीक है। क्लियर है सभी का? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन, दस रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो देखो भाई, आपको मैंने अभी बताया था एक रुपए का नोट छोड़ दीजिए, ये वित्त सचिव के नाम था, अब तो ये छपता ही नहीं है। अब दस रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं? तो दोस्तों ध्यान रखना, यहां पर आपका आंसर क्या होगा। अब ये तो आप कम से कम बता सकते हैं, ठीक है, ये तो कम से कम बता सकते हैं कि दस रुपए के नोट पर किसके हस्ताक्षर होते हैं। तो आरबीआई में केवल, चलिए तो दोस्तों ध्यान रखिएगा, यहां पर आपका आंसर क्या होगा, governor of State Bank of India होगा नहीं, मिनिस्टर गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होगा नहीं, और आपका सेक्रेटरी गवर्नमेंट ऑफ इंडिया होगा नहीं, ठीक है। वित्त सचिव की बात आएगी तो ये दोस्तों क्या है, वित्त सचिव की जो बात आएगी यहां पर कितने रुपए का नोट होगा, एक रुपए का नोट होगा। और अगर आरबीआई के गवर्नर की बात आएगी तो दस बीस जितने भी नोट है वो आरबीआई के गवर्नर के नाम से छपते हैं, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? दोस्तों ध्यान सुनना है इसको, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सा एक प्रावधान भारतीय संविधान के अंतर्गत संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार तथा उन्मुक्तियों को निर्धारित करता है? ठीक है, तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहां पर ये क्या कह रहा है, हमारे इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन में कौन से ऐसे आर्टिकल है जो आर्टिकल संसद के सदस्यों के विशेषाधिकार और उन्मुक्तियों को निर्धारित करते हैं, ठीक है। तो ये क्या कह रहे हैं, ये आपकी प्रिविलेजेस और immunities of members of parliament under the constitution of India, ऐसा कुछ पूछ रहे हैं, ठीक है। तो सभी लोग एक बार क्लास को दोस्तों शेयर भी कर देंगे, है ना, सभी लोग दोस्तों एक बार क्लास को शेयर भी करेंगे।
दिनेश दिनेश दिनेश, मेरे दोस्त बात मत करो, मैं अभी आप लोग को बोल रहा हूं कि आप लोग बात मत करो, लेकिन आप लोग मेरी बात को क्या नहीं कर रहे हो, आप लोग मेरी बात को सुन नहीं रहे हो, है ना। मैं कमेंट ही देख रहा हूं आपके, है ना। चलिए ठीक है, तो सभी लोग एक बार जरा क्लास को जरा शेयर भी करेंगे भाई। क्या हो गया भाई सीना चौधरी जी? चलिए तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर क्वेश्चन क्या है, आपके आर्टिकल्स दिए हुए हैं, तो ध्यान से देखिएगा इन आर्टिकल्स को। अगर हम बात करेंगे इम्यूनिटीज और प्रिविलेजेस की, याद रखिएगा अगर संविधान के अंतर्गत उन्मुक्तियों की और विशेषाधिकारों की बात करेंगे तो ये आता है आर्टिकल नंबर 105। संविधान का आर्टिकल नंबर 105 साफ साफ कहता है कि संविधान के जो संसद के जो विशेष सदस्य हैं उनको जो विशेषाधिकार दिए गए हैं कौन से आर्टिकल में दिए गए हैं, आर्टिकल नंबर 105 में दिए गए, ठीक है। संविधान के तहत अगर आगे की हम बात करेंगे तो अगर इसके आगे की बात करेंगे तो इसके जस्ट आगे आते हैं दोस्तों क्या, इसके जस्ट आगे आते हैं आपके विधेयक, और विधेयक होते हैं दो प्रकार के, आपका एक विधेयक होता है दोस्तों साधारण और एक विधेयक होता है कौन सा, धन। धन विधेयक आता है आर्टिकल नंबर 110 में और साधारण विधेयक आता है आर्टिकल नंबर 107, 108 में, ठीक है। तो इसके जस्ट बाद दोस्तों विधेयकों के बारे में बोला गया है, ठीक है, क्लियर है कि नहीं। चलिए, निम्नलिखित में से कौन संसद का अनन्य भाग नहीं है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, वाइस प्रेसिडेंट संसद का अनन्य भाग नहीं है, वाइस प्रेसिडेंट संसद का क्या नहीं है, सदस्य नहीं होता है, ठीक है, ध्यान रखिएगा, सदस्य या फिर कोई भाग में नहीं है, क्योंकि अगर कभी भी दोस्तों अगर हम लोग संसद की बात करते हैं तो संसद आती है आर्टिकल नंबर 79 में, और संसद तीन लोगों से मिलकर बनती है, एक तो होता है प्रेसिडेंट, दूसरा होता है लोकसभा, तीसरा होता है राज्यसभा, ठीक है। लोकसभा आर्टिकल नंबर इक्यासी, राज्यसभा आर्टिकल नंबर 80 और संसद आर्टिकल नंबर 71। तो ध्यान रखिए दोस्तों, वाइस प्रेसिडेंट जो राज्यसभा का सभापति है लेकिन इसके बाद कोई सदस्यता नहीं होती है, तो ये संसद का अनन्य भाग नहीं है, ठीक है, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत की संसद के तीन अंग होते हैं। देखो वही बात आ गई, क्या है, भारत के संविधान में कहा गया है कि भारत के संसद के तीन अंग होते हैं, इनमें से एक अंग है लोकसभा, दूसरा अंग है राज्यसभा, जबकि तीसरा अंग कौन है? तो दोस्तों ध्यान रखना तीसरा अंग कौन है, राष्ट्रपति है, है या नहीं? अभी आपको बताया था कि तीसरा अंग कौन होगा भाई, राष्ट्रपति होगा। क्लियर है सभी का? तो सभी लोग एक बार बेटा क्लास को जरा शेयर भी करेंगे भैया ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे हम लोग आते हैं। Next question, next question, next question क्या है भाई? भारतीय संविधान के कितने अंग, संसद के कितने अंग हैं? तो अभी आप लोगों ने पढ़ लिया कितने अंग है भाई, तीन अंग। कभी भी कभी भी धोखे से भी केवल लोकसभा राज्यसभा मत मानना, केवल लोकसभा राज्यसभा की आपको जरूरत नहीं है, ठीक है। वहां पर प्रेसिडेंट भी होता है, तो यानी कि यहाँ पर कितने अंग हो जाते हैं, तीन अंग हो जाते हैं, ठीक है। चलिए, भारतीय संविधान के क्वेश्चन पढ़ेंगे जरा। भारतीय संविधान के किस अनुच्छेद में कहा गया है कि संघ के लिए एक संसद होगी जो राष्ट्रपति और दो सदनों से मिलकर बनेगी? तो अभी मैंने आपको बोला था ये आर्टिकल नंबर कौन सा है दोस्तों? आर्टिकल नंबर आपका 79 होगा। होगा या नहीं होगा? आर्टिकल नंबर 79 आपका साफ साफ कहता है कि संसद में कितने लोगों से बनेगी? राष्ट्रपति, लोकसभा और राष्ट्रपति से मिलकर बनेगी। तो ध्यान रखिएगा ये आपका आर्टिकल नंबर 79 हो गया, ठीक है, क्लियर हो गया। इसके बाद 74 और 75 की बात करेंगे तो द सर ये आता है आपका मंत्री परिषद की बात करता है, सर ये काउंसिल ऑफ मिनिस्टर की बात करता है। मेरी बात को ध्यान से लेना, मंत्रिमंडल शब्द का, कैबिनेट शब्द का प्रयोग केवल आपातकाल में किया गया है, बाकी मंत्री परिषद शब्द का यूज किया जाता है। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? उसके बाद आर्टिकल नंबर 80, दोस्तों आर्टिकल नंबर 80 क्या है? ये राज्यसभा की बात कर रहा है। और फिर आर्टिकल नंबर 85 जो है ये आपके, ये आपके सत्रों की बात करता है। संसद सदनों में तीन सत्र होते हैं, एक आपका बजट सत्र, एक आपका मानसून और एक आपका शीतकालीन सत्र। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? क्लियर हो गया? सरला, सरला क्या होता है? अरे ऐसे मत रटा करो मेरे भाई, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहे हैं, निम्नलिखित कथनों में कौन सा असत्य है? तो देखो असत्य की बात कर रहे हैं तो देखो लोकसभा को संसद का प्रथम सदन कहा जाता है, संसद का प्रथम सदन लोकसभा है, बिल्कुल सही है या गलत है आपको ये बताना है, ठीक है। उसके बाद राज्यसभा को संसद का द्वितीय सदन कहा जाता है, उसके बाद राज्यसभा को एक अस्थायी सदन कहा जाता है और लोकसभा संसद का लोकप्रिय सदन है, ऐसा बोला जाता है। अब ये पूछ रहे हैं कौन सा इसमें से असत्य है, तो दोस्तों ध्यान रखिएगा यहां पर असत्य होगा राज्यसभा अस्थायी नहीं होती है सर, राज्यसभा कैसी होती है? स्थायी होती है, ठीक है। राज्यसभा कैसा सदन है भाई? स्थायी। लोकसभा अस्थायी है। ध्यान रखिएगा लोकसभा की बात करेंगे तो लोकसभा को निम्न सदन जरूर कहते हैं, लेकिन लोकसभा को प्रथम सदन भी कहते हैं, ठीक है, इसको प्रथम सदन ही कहते हैं। और राज्यसभा को दोस्तों उच्च सदन बोलते हैं। उच्च का मतलब ये नहीं कि ये बड़ा है, वैसे तो ये कौन सा सदन है सर? ये द्वितीय सदन होता है। क्लियर हो गया? तो ये सारे पॉइंट सही है, आपका सी वाला पॉइंट क्या है? गलत है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आइए भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन, निम्नलिखित कथनों में कौन सा सही है? तो देखो लोकसभा भारतीय जनता की प्रतिनिधि सभा है, बिल्कुल सही है। लोकसभा के चुनाव में हम जाते हैं और प्रतिनिधियों को अपने लिए चुनते हैं, बिल्कुल सही है। राज्यसभा संसद का उच्च सदन है, बिल्कुल सही है। राज्यसभा राज्यों का प्रतिनिधित्व करता है, यह भी सही है। तो ये क्या कह रहा है भाई, कौन सा सही है? अच्छा ये सारे ही सही होंगे मेरे दोस्त, उपर्युक्त तो सभी सही है। क्लियर हो गया? लोकसभा भारतीय जनता का प्रतिनिधित्व करती है, क्यों? क्योंकि लोकसभा को हम चुनते हैं, ठीक है। तो सभी लोग दोस्तों क्लास को शेयर करिए भाई, है ना, शेयर करिए, वरना मैं आप लोग के सारे क्वेश्चन नहीं कराऊंगा, ठीक है।
चलिए सभी लोगों को शेयर भी करना है क्लास, है ना, 200 के ऊपर तो निकालो मेरे दोस्त। उसके बाद संसद का निम्न सदन एवं उच्च सदन क्रमशः कौन सा है? तो क्रमशः पूछ रहा है भाई, तो क्रमशः पहले निम्न पूछा है फिर उच्च पूछा है, तो कभी भी धोखे धड़ाके में ये मत मार देना, ठीक है, धोखे धड़ाके में ये भी मत मार देना और ये भी मत मार देना। तो लोकसभा और राज्यसभा क्या है दोस्तों आपका ये है, तो लोकसभा निम्न सदन है, राज्यसभा उच्च, विधानसभा मत रख देना वरना आपका आंसर गलत हो जाएगा। क्लियर हो गया? चलिए, संसद को भंग करने के में कौन सक्षम है? संसद को भंग करने की बात आती है तो भंग करने का अधिकार संसद का बाप कौन है सर? प्रेसिडेंट ही है। तो संसद को कौन भंग कर सकता है सर? संसद को राष्ट्रपति ही भंग कर सकता है और कोई भंग नहीं कर सकता, ठीक है। तो ध्यान रखिएगा, संसद सदनों की जब बैठक, ध्यान रखिएगा, संसद लोकसभा की बैठक को अगर कह रहे हैं तो ध्यान रखिएगा, संसद सदनों की बैठक, सॉरी, संसद सदनों की बैठक चल रही है और संसद सदनों की बैठक में कोई काम नहीं हो रहा है, तो उस सदन को भंग करने का अधिकार पूरा पूरा किसके हाथ पे आ जाता है सर? प्रेसिडेंट के हाथ पे आता है। क्लियर हो गया? चलिए, उसके बाद अगर लोकसभा को भंग करवाना है केवल, तो प्राइम मिनिस्टर की सलाह पर प्रेसिडेंट लोकसभा को क्या करता है? भंग करता है। भारतीय संसद की संप्रभुता प्रतिनिधित्व प्रतिबंधित है। भारतीय संसद की जो सॉवरेनिटी है, संप्रभुता प्रतिबंधित है भारत के राष्ट्रपति की शक्तियों में, न्यायिक समीक्षा में, विपक्षी दल के नेताओं से और भारत के प्रधानमंत्री की शक्तियों में। तो आपको ये बताना है, ठीक है, ठीक है। तो सभी लोग इसका आंसर जरा बताएंगे भाई, इससे ज्यादा फास्ट नहीं चल सकते मेरे दोस्त, इससे ज्यादा फास्ट नहीं चल सकते, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, भारत के संविधान की जो संप्रभुता प्रतिबंधित जो है वो किसमें है दोस्तों? वो आपके जुडिशियल रिव्यू में है। यहां पर न्यायिक समीक्षा, यानी कि न्यायिक समीक्षा में हमारे जो सॉवरेनिटी है वो अधिकार खत्म हो जाते हैं, क्योंकि न्यायिक समीक्षा ये कहती है कि न्यायिक समीक्षा में जो निर्णय लिया गया है वो सर्वमान्य है, आप उसको चेंज नहीं कर सकते, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, संसद में कितने सत्र होते हैं सर? संसद में तीन सत्र होते हैं और ये तीनों सत्र सर किसमें आते हैं? आर्टिकल नंबर 85 में आते हैं, आर्टिकल नंबर 85 में, ठीक है। संसद सत्रों में सबसे छोटा जो सत्र होता है सर वो कौन सा है? वो आपका बजट है, ठीक है। ध्यान रखिएगा, साल भर में वर्ष में कितने सत्र होते हैं? वर्ष में सर तीन सत्र होते हैं, लेकिन अगर वर्ष में कम से कम की बात करें तो कम से कम दो सत्र होंगे। कम से कम कितने होंगे सर? दो सत्र होंगे, दो से कम सत्र संसद में नहीं होंगे, ठीक है। एक सत्र के बीच में, दो सत्रों के बीच में लगातार छह महीने से ज्यादा का समय नहीं होता है, ये बात आपको पता है, ठीक है। संसद के दो क्षेत्रों के बीच अधिकतम अंतराल, देखो वही क्वेश्चन आ गया, तो दोस्तों कितना हो सकता है? छह महीने तक हो सकता है, छह महीने से एक भी दिन ज्यादा नहीं होगा, ठीक है। PDF मिलेगा अगर बात नहीं करोगे तो, ठीक है।
ठीक है, PDF मिलेगा अगर बात नहीं करोगे तो, अगर बात करोगे तो PDF क्या कुछ नहीं दूंगा, ठीक है। चलिए, संसद के दोनों सदनों का संयुक्त अधिवेशन आयोजित करता है। देखो लोकसभा की बैठक अलग होती है, राज्यसभा की बैठक अलग होती है, लेकिन जब राष्ट्रपति संसद के संयुक्त अधिवेशन की घोषणा करता है, राष्ट्रपति संसद के संयुक्त अधिवेशन की घोषणा करता है आर्टिकल नंबर 108 में, और 108 में जब वो घोषणा करेगा तो कौन करेगा भाई? भारत के राष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए गलत, ठीक है, भारत के उपराष्ट्रपति के निर्वाचन के लिए गलत, संविधान में संशोधन से संबंधित विधेयक को पारित करने के लिए, एक ऐसे विधेयक पर विचार करने के लिए और उसे पारित करने के लिए जिस पर दोनों सदनों में मतभेद हो, निम्नलिखित कूटों में से सही का उत्तर चयन कीजिए, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, केवल चौथा वाला आपका सही है, यानी डी सही है। ध्यान रखिएगा आर्टिकल नंबर 108 केवल और केवल कैसे विधेयक के लिए होता है, साधारण विधेयक के लिए होता है। और ज्वाइंट सेशन जो होते हैं, ध्यान रखिएगा, जो संयुक्त अधिवेशन होते हैं वो केवल साधारण विधेयक पर राष्ट्रपति घोषित कर सकता है। तो आपका चौथा वाला आंसर सही है और डी वाला आंसर आपका सही हो। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संसद के दोनों सदनों की संयुक्त बैठक किस संबंध में होती है? तो देखो वही बात आ गई आपकी, कौन सा विधेयक हो गया सर? वो साधारण विधेयक की बात आ गई, जो कि आर्टिकल नंबर 107 कॉमा 108 में आता है। और जो ज्वाइंट सेशन की बात, संयुक्त अधिवेशन की बात होती है सर, तो संयुक्त अधिवेशन संविधान में किस आर्टिकल में दिए गए हैं? आर्टिकल नंबर 108 में दिए गए। ठीक है, क्लियर है कि नहीं है? ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन, मैं आज सभी लोगों को देख रहा हूं, मैं इसीलिए जीएससी क्लास भी लगाई। शिव सागर जी मैं आपको भी देख रहा हूं, ठीक है, शिव सागर, नवलेंद्र, मैं सभी लोगों को देख रहा हूं कि जो जो यहाँ बातें कर रहा है वो सब अगली क्लास में जाने वाले हैं, ठीक है, अगली क्लास में गायब हो जाएंगे ये लोग, ठीक है, कोई नहीं दिखाई देगा क्योंकि पूरी टीम बैठी हुई है यहाँ पर। आज टीम यही देख रही है कि कौन कौन बातें कर रहा है, क्योंकि साइंस की क्लास में मैं देख नहीं पाता हूँ, लेकिन आज मैं देख रहा हूँ, ठीक है, तो पूरी टीम बैठी हुई है यही देखने के लिए कौन कौन बातें कर रहा है, वो सब लोग अगली क्लास में ब्लॉक होने वाले हैं। तो साधारण विधेयक से संबंधित गतिरोध को दूर करने के लिए संसद के दोनों संयोग के संयुक्त अधिवेशन कौन बुलाता है? तो ये केवल कौन बुला सकता है सर? ये केवल प्रेसिडेंट ही बुला सकता है और कोई नहीं बुला सकता। अगर सर बात करेंगे ज्वाइंट सेशन की, तो सर ज्वाइंट सेशन जो होता है, ज्वाइंट सेशन की अध्यक्षता की बात करेंगे सर, तो अध्यक्षता कौन करता है? अध्यक्षता इसकी लोकसभा का अध्यक्ष करता है, ठीक है, क्लियर हो गया एक बात। उसके बाद अगर घोषणा की बात करेंगे सर, तो घोषणा केवल कौन करता है? घोषणा केवल प्रेसिडेंट करता है और नहीं करेगा, ठीक है। उसके बाद ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर वाइस प्रेसिडेंट की बात करें तो वाइस प्रेसिडेंट एक ऐसा व्यक्ति है कि vice president sir joint session में यानी कि संयुक्त अधिवेशन में नहीं जाएगा, ये संयुक्त अधिवेशन में नहीं जाता है, ठीक है, इसको संयुक्त अधिवेशन में जाने का अधिकार नहीं है। क्लियर हो गया? इस चीज को ध्यान रखिए, बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
नेक्स्ट क्वेश्चन, लोकसभा व राज्यसभा की संयुक्त बैठक कब होती है? कब होती है? जब राष्ट्रपति बुलाए, लोकसभा राज्यसभा में मतभेद होने पर, संसद का सत्र शुरू होने पर। तो देखो उसी क्वेश्चन को कैसे घुमाया गया है, ध्यान रखिएगा दोस्तों। लोकसभा राज्यसभा में जब कोई भी मतभेद होता है उसी मतभेद पर देखो राष्ट्रपति अपने मन से ज्वाइंट सेशन नहीं बुला सकता, राष्ट्रपति अपने मन से ज्वाइंट सेशन को नहीं बुला सकता, ठीक है, ठीक है। उसके बाद राष्ट्रपति ज्वाइंट सेशन अपने मन से नहीं बुला सकते, जब लोकसभा राज्यसभा क्या करेगी, यहाँ पर मतभेद करेगी, उसके बाद ही ज्वाइंट सेशन आएगा, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, संसद के दोनों सदनों के साथ बैठने पर निम्न होता है। तो देखो क्वेश्चन को कैसे घुमाया जाता है, ये देखो वही क्वेश्चन आपका है, लेकिन क्वेश्चन को कैसे पढ़ा जा रहा है पूछो। संसद के दोनों सदनों के साथ साथ बैठने पर निम्न होता है, साथ साथ मतलब ज्वाइंट सेशन की बात आ रही है। भारत के उपराष्ट्रपति का चुनाव, ठीक है, अच्छा क्या कह रहा है, संसद में दोनों सदनों के साथ साथ बैठने पर निम्न होता है। संसद संविधान संशोधन बिल को स्वीकार किया जाता है। एक बिल जिस पर दोनों सदन सहमत ना हो उस उसे विचार करना और पास करना होता है। भारत के राष्ट्रपति का चुनाव। तो देखो भाई यहां पर आपसे क्या पूछ रहा है, आप लोग ध्यान से देखेंगे। संसद के दोनों सदनों के साथ साथ बैठक हो रही है, इलेक्शन में टेक पार्ट नहीं कर रहे वो। क्वेश्चन बहुत सिंपल है, लेकिन लैंग्वेज आपकी चेंज की गई है और आपको याद आना चाहिए कि एक बिल पर जब दोनों सदन असहमत नहीं होते हैं तो उस पर विचार करना और पास होना ही इसका क्या है, काम है, ठीक है। ध्यान रखना दोस्तों, राष्ट्रपति के उपराष्ट्रपति के चुनाव में लोकसभा राज्यसभा जाती है लेकिन बैठक नहीं होती है, ठीक है। यहां बात हो रही है बैठक की, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। यदि किसी सामान्य विधेयक पर राज्यसभा और लोकसभा के बीच गतिरोध आता है तो उसका समाधान कौन करेगा? देखो वही क्वेश्चन आपका फिर से पूछा गया, समाधान केवल कौन करेगा भाई? मंत्रिपरिषद, संयुक्त संसद का संयुक्त सत्र या राष्ट्रपति। तो देखो मैं अभी राष्ट्रपति पे मारने वाला था, ये गलत हो गया। मंत्रिपरिषद करेगी नहीं, उच्चतम न्यायालय करेगा नहीं दोस्तों, क्या करेगा? संसद का संयुक्त सत्र करेगा। ध्यान रखिएगा, अगर संसद और सुप्रीम कोर्ट की बात करें तो ध्यान रखिएगा इन दोनों के बारे में आप ये नहीं कह सकते कि दोनों में कौन बड़ा है। सुप्रीम कोर्ट संसद के गलत काम को रोक सकती है, लेकिन संसद सुप्रीम कोर्ट को किसी भी तरीके से क्या नहीं कर सकती, रोक नहीं सकती, ठीक है। इस बात को ध्यान रखिएगा। क्लियर हो गया। सतासी का डी नहीं होगा मेरे दोस्त, सतासी का क्या होगा, सी होगा। क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं भाई। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या है? स्वतंत्र भारत के संसदीय इतिहास में अभी तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन हुए हैं सर? अभी तक कितनी बार संयुक्त अधिवेशन हुए सर? तीन। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों, ध्यान रखिएगा। संयुक्त अधिवेशन अभी तक तीन बार कराए गए हैं। एक हुआ था आपका कौन सा, एक हुआ था आपका आ, कौन सा था वो, नहीं कौन सा था, अरे यार, अरे वो डॉवरी वाला था, एंटी डाउरी एक्ट। ध्यान रखिएगा दोस्तों, एंटी डाउरी एक्ट, अरे हिंदी में इसको बोलते हैं, मैं भी लिखता हूं, दहेज प्रथा विरोधी अधिनियम, दहेज प्रथा विरोधी अधिनियम, ध्यान रखिएगा ये पहली बार ज्वाइंट सेशन हुआ था। बहुत बढ़िया क्वेश्चन है दोस्तों ये, ठीक है। दहेज प्रथा विरोधी अधिनियम एक, उसके बाद एक था बैंकिंग सुधार अधिनियम, बैंकिंग सुधार अधिनियम दो, और तीसरा था दोस्तों आतंकवाद विरोधी अधिनियम, आतंकवाद विरोधी अधिनियम। ये तीन अधिनियम हैं अभी तक जिन पर दोस्तों ज्वाइंट सेशन हुआ है। यह आया था 2002 में, यह आया था 1978 में और यह आया था 1961 में। इसको स्क्रीनशॉट मान लेना दोस्तों, एग्जाम में आएगा ये, ठीक है। दहेज प्रथा विरोधी अधिनियम, बैंकिंग सुधार अधिनियम और आतंकवाद विरोधी अधिनियम, जिसको दोस्तों पोटा भी कहते हैं, पोटा वाला एक्ट 2002 में आया था। ये तीन बार ही ज्वाइंट सेशन हुए और तीनों बार में भाई साहब अटल बिहारी वाजपेयी, कौन से? अटल बिहारी वाजपेयी तीनों बार में क्या बने हैं? इसके मेंबर बने हैं। क्लियर हो गया? एकमात्र व्यक्ति है ये। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, क्या राष्ट्रपति या उपराष्ट्रपति कभी संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कर सकते हैं? जी नहीं, वो कभी नहीं कर सकते। ध्यान रखिएगा, राष्ट्रपति केवल घोषणा करता है और उपराष्ट्रपति तो दोस्तों क्या नहीं करता, भाग भी नहीं लेता है, ये भाग भी नहीं लेगा, इस प्रकार का ये कोई काम नहीं करेगा। ठीक है, क्लियर हो गया। चलिए नेक्स्ट नब्बेवें क्वेश्चन पे आते हैं। संसद के दोनों सदनों के संयुक्त अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करता है? दोनों के अधिवेशन की अध्यक्षता कौन करेगा सर? यहां पर आपका प्रेसिडेंट नहीं होगा, धोखे से मत कर देना। स्पीकर ऑफ कौन होगा? लोकसभा होगा। क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? क्लियर हो गया कि नहीं हो गया? ठीक है। वीसा नहीं था बेटा, पोटा था वो, पोटा। ठीक है दिनेश, ज्यादा क्वेश्चन देखने हैं तो फिर भाग जाओ यहां से। दिनेश दोबारा अगर क्वेश्चन किया ना तुमने, दिनेश दोबारा अगर क्वेश्चन किया तो तुम गए, व्हाट्सएप पे भी ब्लॉक करूंगा बेटा तुमको, ठीक है। संसद के संयुक्त अधिवेशन को कौन संबोधित करता है? तो ध्यान रखिएगा, अगर संयुक्त अधिवेशन को संबोधित करने की बात आती है, ध्यान से सुन लेना मेरे दोस्त, क्वेश्चन गलत हो जाएगा। यहां स्पीकर मत करना, यहां डिप्टी स्पीकर मत करना, यह भी मत करना दोस्तों, प्रेसिडेंट की बात आएगी। अगर अध्यक्षता की बात आती है सर, तो अध्यक्षता को तो कौन करेगा? लोकसभा का अध्यक्ष ही करेगा, ठीक है, लोकसभा अध्यक्ष करेगा। लेकिन अगर दोस्तों बात आती है संबोधित करने की, तो संबोधन करने का काम केवल किसका होता है सर? प्रेसिडेंट का होता है और किसी का नहीं होता है, ठीक है। क्लियर हो गया सर? Pathshala Railway की तरफ से मैसेज आ रहा है बेटा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। दिनेश सुधर जा, ये तेरा नंबर भी है व्हाट्सएप का मेरे पास, बताता हूं तुझे मैं। चल नेक्स्ट क्वेश्चन पे आएंगे। भारत की संसद के दोनों सदनों की संयुक्त अधिवेशन किस लिए आयोजित की जाती है? तो किस लिए आयोजित की जाती है भाई? भारत के राष्ट्रपति को निर्वाचित करने के लिए नहीं, भारत के उपराष्ट्रपति को निर्वाचित करने के लिए नहीं, संविधान संशोधन में विधेयक को अंगीकार करने के लिए नहीं, ये दोस्तों क्वेश्चन आपका रिपीट हो गया है। उस विधेयक पर विचार करने तथा उसे पारित करने के लिए जिस पर दोस्तों क्या हुआ है, मतभेद हुआ है। तो देखो लैंग्वेजेस चेंज करके आपसे क्वेश्चन पूछे जाते हैं जो कि आपको तंग करते हैं, तो उस तरीके से आपको क्वेश्चन बता दिए गए, ठीक है।
नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। संसद के संयुक्त अधिवेशन में विधेयक पारित होता है, तो संसद के संयुक्त अधिवेशन विधेयक पारित होता है, तो देखो वही क्वेश्चन है, देखा ऑप्शन को पढ़िए। दोनों सदनों के कुल सदस्यों के सामान्य बहुमत से, दोनों सदनों के कुल सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से, दोनों सदनों के कुल उपस्थित तथा मतदाता के सामान्य बहुमत से, और दोनों सदनों के कुल उपस्थित और मतदाता सदस्यों के दो तिहाई बहुमत से। आपको इसका आंसर बताना भाई, ये आंसर बहुत ज्यादा परेशान करने वाले क्वेश्चन है, ठीक है, आपको इसका आंसर बताना है भाई। तो ध्यान रखना दोस्तों, तो यहां पर क्या कर रहा है, यहां पर यह पूछ रहा है कि वो विधेयक जो विधेयक संयुक्त अधिवेशन में आया है वो विधेयक कब पारित होगा। तो ध्यान रखना दोस्तों, दोनों सदनों के उपस्थित और उनमें से जो मतदाता कर रहे हैं उसके कैसे बहुमत सामान्य, अगर दो तिहाई से तो होगा ही नहीं, पहली बात। अगर सामान्य बहुमत में तुमने ये मार दिया ना बेटा तो ये गलत हो जाएगा, ध्यान रखिएगा। यहां पर कुल सदस्यों का नहीं, जो आते हैं उनमें से सामान्य बहुमत मतलब कि 50% प्लस वन की बात हो रही है। अगर मान लीजिए 100 मेंबर आए हैं या मान लेते हैं 400 मेंबर आए हैं, तो 400 में से 200 प्लस एक यानी 201 लोग बोलेंगे तो सामान्य बहुमत होएगा। क्लियर हो गया कि नहीं? तो देखो उसी प्रकार का क्वेश्चन है, लेकिन ये आपको क्वेश्चन लैंग्वेज इसके अलग, ठीक है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। चलिए, संविधान संशोधन प्रस्ताव के संबंध में दोनों सदनों में मतभेद होने की स्थिति में क्या होगा? अगर संविधान संशोधन की बात आ रही है ना, तो संविधान संशोधन की पहली बात तो ध्यान रखिएगा, संविधान संशोधन पर क्या नहीं होगा दोस्तों, आपका संयुक्त अधिवेशन नहीं होगा, ठीक है। संविधान संशोधन पर दोस्तों क्या नहीं होगा, आपका संयुक्त अधिवेशन नहीं होगा, ठीक है, ठीक है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहां पर संविधान संशोधन में आप क्या मत लिख दो, यहां पर संयुक्त अधिवेशन ना लिखिएगा। राज्यसभा की इच्छा अनुसार यह भी गलत है, लोकसभा की इच्छा अनुसार यह भी गलत है, वो प्रस्ताव ही गिर जाएगा, ठीक है। ध्यान रखना, अगर कभी भी संविधान संशोधन पर लोकसभा राज्यसभा दोनों मतभेद हो जाता है तो दोस्तों वहां पर प्रस्ताव ही क्या हो जाता है, गिर जाता है, यानी कि वो प्रस्ताव खत्म हो जाता है, ठीक है। नेक्स्ट, संसद की कार्यवाही सूची में प्रथम विषय होता है। तो ध्यान रखिएगा, संसद की जब कार्यवाही सूची होती है दोस्तों तो सबसे पहला कौन सा काल होता है, सबसे पहला आपका प्रश्न काल होता है, जो कि 11 से 12 बजे तक चलता है, ठीक है। फिर उसके बाद दोस्तों शून्य काल आता है, 12 से 1 बजे तक इसकी बैठक होती है। क्लियर हो गया कि नहीं? तो सबसे पहला कौन सा आ आता है दोस्तों, क्वेश्चन आ आता है, ठीक है, ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं है? तो इसको ध्यान रखिए दोस्तों, सबसे पहला कौन सा काल होता है, सबसे पहला आपका प्रश्न काल पूछा जाता है, ठीक है।
क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या है, कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली को भारत की देन है? तो ध्यान रखिएगा, कौन सी प्रथा संसदीय प्रणाली में को भारत की देन है? तो भारत की देन दोस्तों ध्यान रखना मेरी बात, आप ध्यान से सुन लीजिएगा इसको। मैं आपको एक बात बता दूं, ध्यान रखिएगा, ये जो व्यवस्था है ना, ये जो व्यवस्था शून्यकाल की जो व्यवस्था है, ये हमने कहीं से नहीं ली, ये हमने खुद बनाई है, ये भारत की तरफ से ही बनी है। तो भारत की देन जो है वो शून्यकाल की व्यवस्था है। और एग्जाम में क्वेश्चन आता है कि जो शून्यकाल है इसमें होता क्या है? शून्यकाल में सामाजिक विषय पर कोई भी प्रश्न पूछा जा सकता है। बारह से लेकर एक बजे की बैठक जो होती है उसमें जो प्रश्न पूछे जाते हैं वो प्रश्न विधेयक के प्रश्न नहीं होते हैं। वो प्रश्न कैसे होते हैं दोस्तों? वो प्रश्न आपके सामाजिक प्रश्न होते हैं। क्लियर हो गया? तो वो प्रश्न कैसे हैं दोस्तों? वो प्रश्न आपके होते हैं। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं है? चलो राहुल बेटा तुम भी जाने वाले हो है ना। जो दिल दिलवाड़े की बात करेगा मेरे दोस्त, आज मेरे पास टाइम नहीं है क्योंकि क्वेश्चन ज्यादा है, वरना दिल दिलवाड़े की बात करो कल साइंस की क्लास है, आना आना, फिर तुम्हारे कल दिल निकालता हूं, ऐसा दिल निकालूंगा दिलवाड़ा बन जाओगे तुम। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नागार्जुना सागर बांध भारत के किस राज्य में है? सर बात कर रहा है नागार्जुना सागर बांध, मैं आपको बता दूं दोस्तों ये कहां पर है? आंध्र प्रदेश में है। और ये आंध्र प्रदेश में बना है, किस नदी पर बना है सर ये आपका, किस नदी पर है सर ये? ये कौन सी नदी पर बना है? कृष्णा नदी पर बना है। कौन सी नदी पर बना है? कृष्णा नदी पर। ठीक है, क्लियर है सभी का। चलिए उड़ीसा में सर कौन सा है? उड़ीसा में आपका हीराकुड डैम है। हीराकुड डैम दोस्तों किस नदी पर है सर? ये महानदी पर बना हुआ है। कौन सी नदी पर बना है ये? ये महानदी पर बना है। क्लियर हो गया। सर कर्नाटका की बात करेंगे तो कर्नाटका में एक बहुत फेमस नदी है शरावती नदी। कौन सी नदी है सर? शरावती नदी है। और शरावती नदी पर दोस्तों एक डैम बना हुआ है जिसको बोलते हैं महात्मा गांधी डैम। कौन सा डैम है सर? महात्मा गांधी डैम है। ठीक है, महात्मा गांधी डैम जो कि जोग गरसोप्पा पे बना हुआ है। ठीक है, क्लियर हो गया, तो इसको ध्यान रखिएगा। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। निम्नलिखित में से कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है? सर ये कौन सा युग्म सुमेलित नहीं है ये पूछ रहा है। ठीक है, तो देखो ये नागार्जुना डैम अभी मैंने आपको बताया बिल्कुल सही है। गांधी सागर डैम, देखो गांधी सागर डैम अलग है, महात्मा गांधी डैम अलग है। गांधी सागर डैम चंबल नदी पर है और मैं आपको बता दूं इसी पर राणा प्रताप सागर डैम भी है, राणा प्रताप डैम, ठीक है। और इसी पर दोस्तों कोटा बैराज भी है, इसी पर दोस्तों कोटा बैराज भी है। ये जो कोटा बैराज है मैं आपको बता दूं, कोटा बैराज दोस्तों कोटा में ही बना है चंबल नदी पे। इसमें चंबल पे तीन ही डैम फेमस है। और सरदार सरोवर डैम नर्मदा नदी पर है, बिल्कुल सही है दोस्तों। तिलैया डैम हटा दो, तिलैया डैम कोनार रिवर पर गलत है। क्लियर है? तो यहाँ पर आंसर आपका क्या हो गया? आंसर हो गया आपका, आंसर यहाँ पर ऑप्शन दिए नहीं है, लेकिन आंसर कौन सा युग्म सम्मिलित नहीं है, तिलैया डैम जो है ये आपका गलत है, ये कोनार नदी पर नहीं है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं।
भारत की लवण नदी, लवण नदी मतलब सॉल्टी रिवर की बात हो रही है, लवण नदी कौन सी बोली जाती है? ठीक है, तो लवण नदी बोली जाती है कौन सी? माही, लूनी, बनास या साबरमती। अब इसके बारे में बताना है, ठीक है, ठीक है, चलिए इसके बारे में मेरे को बताइए जरा, सभी लोग इसके बारे में बताएंगे भाई, ठीक है, इसका आंसर बताएंगे भाई सभी लोग। सॉल्टी रिवर किसको बोलते हैं बताइए भाई, भारत में सॉल्टी रिवर किसको बोला जाता है? कौन दिल भेज रहा है ये? तिलैया, हाँ तिलैया बराकर, बिल्कुल सही, ठीक है। सॉल्टी रिवर की बात बताइए, सॉल्टी रिवर कौन सी है? ठीक है, चलिए भाई, यहां पर आंसर क्या गया आपका? आंसर हो गया आपका लूनी नदी। लूनी नदी कौन सी है भाई? राजस्थान की लूनी नदी, जो आपकी नाग पर्वत यानी कि आपका अरावली के क्षेत्र से निकली है, ठीक है। निम्नलिखित में से कौन सी नदी ज्वारंधमुख का निर्माण करती है? ध्यान रखिए दोस्तों, ये बात कर रहा है किसकी? एस्चुरी की बात कर रहा है, और एस्चुरी का निर्माण करने वाली दो नदियां हैं सर, एक है नर्मदा और एक है कौन सी आपकी, एक है ताप्ती। क्लियर हो गया? तो नर्मदा और ताप्ती जो है ये आपकी दो नदियां जो है, तो दोस्तों यहाँ पर महानदी दिया है, राप्ती दिया है, देखना ताप्ती नहीं है, और स्वर्ण रेखा गलत है, तो नर्मदा आपकी वो नदी होगी जो आपकी एस्चुरी बनाती है, और यही नदी के साथ साथ इसके नीचे एक और नदी है ताप्ती, जो कि आपकी एस्चुरी बनाती है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, प्रायद्वीपीय भारत की निम्न नदियों में से कौन सी शेष तीन नदियों से अलग है? तो देखो ध्यान रखना दोस्तों, नर्मदा, कावेरी, कृष्णा और गोदावरी, देखो ये तीनों जाती हैं ऐसे और ये जाती है ऐसे, तो ये क्या हो गई? अलग हो गई। ये पश्चिम में जाती है, बाकी सब कहां जाती है? पूरब में जाती है। क्लियर हो गया? राप्ती है, ताप्ती नहीं है मेरे भाई। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सभी लोग एक बार क्लास को जरा शेयर करो यार, आप लोग शेयर नहीं किया आप लोगों ने क्लास आज, मैं क्वेश्चन सारे नहीं कराऊंगा, छोड़ दूंगा। निम्नलिखित में से कौन सी नदी एस्चुरी नहीं बनाती है? तो देखो नर्मदा बनाती है, ताप्ती बनाती है, मांडवी और महानदी जो है आपकी, इनमें से कौन सी एस्चुरी नहीं बनाती है? ध्यान रखिएगा ये तीनों दोस्तों इधर को बहती हैं, ठीक है। ये जो है आपकी महानदी, ये आपकी पूरब में बहती है, ये क्या नहीं बनाती है? ये एस्चुरी यानी कि ज्वालंमुख डेल्टा नहीं बनाती है। क्लियर हो गया? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, ये आपकी गोवा में है मांडवी, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं, भारत की निम्न नदियों में से कौन सी डेल्टा नहीं बनाती है? तो डेल्टा बनाने वाली गंगा भी है, डेल्टा गोदावरी बनाती है, महानदी बनाती है, ताप्ती नहीं बनाती है। तो ये हो गया आपका ताप्ती जो है ये डेल्टा नहीं, ये भी एस्चुरी का निर्माण करती है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन में आते हैं, निम्नलिखित में से कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकली है? तो देखो भाई ध्यान सुनिएगा, कौन सी नदी अमरकंटक के पठार से नहीं निकली है? तो ध्यान रखिएगा दोस्तों, यहाँ पर आपकी बात हो रही है नर्मदा अमरकंटक से निकलती है, ठीक है, तो ये आपका आंसर नहीं होगा, ठीक है। ये आपका गिरडिल क्या तवा नहीं है, ये आपका बात कर रहा है ताप्ती का बात कर रहा है, ताप्ती भी उसी क्षेत्र से आई है, आपका बैतूल से निकलती है। सोन नदी ये भी अमरकंटक से निकली है, ताप्ती उसी क्षेत्र से निकली है। ये जो गोदावरी है दोस्तों, गोदावरी आपकी जो है, गोदावरी आपकी नासिक के क्षेत्र से निकलती है, ये अमरकंटक के क्षेत्र से नहीं निकली है। क्लियर हो गया? तो ये हो गया आपका ए, क्लियर है। नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन क्या कह रहे हैं, महानदी, नर्मदा और सोन नदियां कहां से निकलती हैं? तो अभी ये क्वेश्चन आया आपका, कहां से निकलती है सर? ये आपकी महानदी, नदा, नर्मदा और जो सोन नदियां हैं ये कहां से निकलती हैं? अमरकंटक से निकलती है। क्लियर हो गया? सभी क्लियर है? भीम, हाँ, ब्रह्मगिरी की गोदावरी बिल्कुल सही है, तो वो नासिक से निकलती है ना। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। नेक्स्ट क्वेश्चन हमारा क्या कह रहा है, ध्यान से देखेंगे। निम्नलिखित में से कौन सी नदी भ्रंश घाटी से होकर निकलती है? ध्यान रखिएगा दोस्तों, अगर भ्रंश घाटियों की बात आएगी तो एक ही आंसर मारना है आपको जिंदगी में, नर्मदा। नर्मदा ऊपर विंध्याचल से निकलती है और नीचे आपकी विंध्याचल और नीचे आपकी आ, नीचे क्या है आपका, नहीं नीचे क्या है, सतपुड़ा। अमरकंटक और सतपुड़ा, सतपुड़ा, सतपुड़ा और विंध्याचल के बीच से जो नदी निकलती है वो दोस्तों कौन सी नदी है? नर्मदा, जो सबसे ज्यादा घाटियों का निर्माण करती है। ये इवन आपके आईएएस में भी क्वेश्चन पूछा गया, ठीक है, क्लियर है। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं सर। दक्षिण भारत में पठारी प्रदेशों को कौन सी नदी दो भागों में विभाजित करती है? नर्मदा, माही, साबरमती और ताप्ती। बताइए भाई, आपको इसका आंसर बताना है, सभी लोग इसका आंसर बताएंगे फटाफट। दक्षिण भारत में क्या कह रहा है भाई, दक्षिण भारत में पठारी प्रदेशों को कौन सी नदी दो भागों में बांटती है? तो ध्यान रखिएगा, अगर पठारी प्रदेश की बात करेंगे तो दोस्तों ये अरावली है और ये आपका नीचे आपका विंध्याचल का इलाका है और ये आपका नीचे का जितना पठारी रीजन है जो आपका मालवा का पठार है। तो ध्यान रखिए दोस्तों, यहां से आपकी नर्मदा ही तो पहले निकली है, तो नर्मदा निकली है तो नर्मदा क्या करती है, नर्मदा आपके पठारों को और ऊपर के भारत को दो भागों में क्या करती है, तोड़ती है। क्लियर हो गया? नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। निम्नलिखित में से किस नदी को वृद्ध गंगा के नाम से जाना जाता है? ठीक है, वृद्ध गंगा के नाम से, बृहद गंगा के नाम से जाना जाता है। तो ये दोस्तों कौन है आपकी? गोदावरी, महानदी, कृष्णा या कावेरी? बताइए भाई, निम्न में से कौन सी नदी को, ठीक है, तो ध्यान रखिए भाई, तो यहाँ पर आंसर आपका क्या ही हो जाएगा, महानदी होगा नहीं, महानदी तो उधर के लिए है, कृष्णा नीचे है, कावेरी हटा देंगे तो यहाँ पर आंसर क्या आ जाएगा आपका, गोदावरी आ जाएगा। क्लियर है सभी, क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। सेकंड लास्ट क्वेश्चन आपका, गोदावरी नदी का उद्गम कहां से हुआ है? तो ध्यान रखिएगा, अभी आप लोगों ने पढ़ा था कहां से हुआ था भाई, ब्रह्मगिरी हिल्स कहां पर, नासिक से हुआ है। ठीक है, ब्रह्मगिरी हिल्स कहां से, नासिक से हुआ है, ये हो गया। ठीक है, उसके बाद जनापाव से कौन सी नदी निकलती है सर? जनापाव से आपकी चंबल निकलती है, जो कि मध्य प्रदेश में है। ठीक है, चंबल निकलती है। ठीक है, सभी का क्लियर है कि नहीं? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन पे आते हैं। नेक्स्ट और लास्ट क्वेश्चन है आज का, वेनगंगा तथा पेनगंगा किसकी सहायक नदियां हैं? तो ध्यान रखिए दोस्तों, वेनगंगा और पेनगंगा की बात कर रहे हैं कि ये दोनों किसकी सहायक नदियां हैं, तो ध्यान रखिएगा वेनगंगा और पेनगंगा जो है ये किसकी सहायक नदियां भाई? ये आपकी गोदावरी की सहायक नदियां हैं। वेनगंगा और पेनगंगा ये आपके मैसूर साम्राज्य के दौरान बहुत ज्यादा क्या थी, बहुत ज्यादा फेमस भी रही हैं, ठीक है। उसके बाद अगर बात करेंगे तुंगभद्रा की, तो तुंगभद्रा भी यहाँ पर आपकी फेमस नदियों में आती है, ठीक है, जो कि आपकी सहायक नदी है किसकी, कृष्णा की। क्लियर हो गया सभी, क्लियर है? तो दोस्तों आज के लिए इतनी क्लास रखते हैं, आपके 110 क्वेश्चन ही थे, तो आज ये आपके केवल एक ट्रायल आपको दे दिया क्योंकि कई दिन से साइंस की क्लास चल रही थी। वैसे हम कोशिश करेंगे कि आपकी क्लास के बीच में एनालिसिस आते रहे, एनालिसिस आप लोगों के लिए बहुत जरूरी है। दूसरा, साइंस की क्लास को पढ़ने आते रहो। मैं आप लोगों को बता दूं दोस्तों, ध्यान रखिएगा, eight three zero three one nine seven seven five zero ये मेरा नंबर है। इस नंबर पे मुझे आप व्हाट्सएप करो और सारे के सारे जितने PDF मैं पढ़ाता हूं वो सारे के सारे आपको टेलीग्राम चैनल पे मैं आपको दे दूंगा। तो आपको मुझे को व्हाट्सएप करना पड़ेगा और व्हाट्सएप करके आप मेरे से लिंक ले लो, ठीक है। ध्यान रहे दोस्तों, वादे की बात रहती है, अगर आप क्लास में पढ़ने आओगे तो मैं आपको PDF दूंगा। जिस दिन मुझे लगेगा कि आप पढ़ने नहीं आ रहे हो, जैसे साइंस की क्लास अच्छी खासी जा रही है, अभी चल रही है, कल तो नोटिफिकेशन नहीं आया तो मैं मानता हूं कल नोटिफिकेशन नहीं पहुंचा था आप लोगों को, लेकिन नोटिफिकेशन आता है तो आपको क्लास पढ़नी पड़ेगी और लगभग दो ढाई सौ लोग जो आ रहे हैं ध्यान से पढ़ते रहो, ठीक है, क्योंकि ग्रुप डी बहुत इंपॉर्टेंट है दोस्तों। 25 क्वेश्चन आपके एग्जाम में वही साइंस से आएंगे, वही हजार डेढ़ हजार क्वेश्चन है, उन्हीं में क्वेश्चन में से आएगा। और ध्यान रखना, केवल फिजिक्स फिजिक्स के चक्कर में ना रहना। मैं आपको बता दूं दोस्तों, चौदह चौदह पंद्रह पंद्रह क्वेश्चन केवल कहां से आते हैं, केमिस्ट्री से आते हैं, ठीक है। तो इस बात को ध्यान रखिएगा, ठीक है। आज के लिए इतना दोस्तों रखते हैं, बाकी कल की साइंस की क्लास बिल्कुल अपने टाइम पे चलेगी, साढ़े नौ बजे आपकी साइंस की क्लास होगी। तो।